हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हमारा समय आज शुरू हो गया है दस बज गये हैं तो हम आज के ये परिचर्चा को आरम करते हैं और हमारे साथ हमारे आज के मुख्य वक्ता प्रोफेसर डॉक्टर सुधीर कुमार जी जो के अंग्रेजी विभाग पंजाब युनिवस्टी चंदिगट से हैं वो जुड़ चोके हैं हमारे दूसरे मुख्य वक्ता प्रुवेसर धीरज कुमार जी जो की पूर्व अध्यक्ष है फिजिक्स विभाग के कुरक्षेतर उनिवर्स्की से वो हमारे साथ अभी जुड रहे हैं लगभग अगले 25-30 सेकंड में वो जुड जाएंगे और हम अपनी परिचर्चा जो है व उपस्थित होना था प्रुफेसर बिरेंद्र चौहान जी को जो की उपाध्यक्ष और निदेशक हैं हर्याना ग्रन थकात्मी के लेकिन उनके घर में एक असामिक प्रास्ती होने के कारण उनके भाई का देहा वसान हो गया था उस वज़ा से वो हमारे साथ हाज जुड नही पाएंगे लेकिन उन्होंने अपना शुब कामना संदेश अपनी ओर से हर्याना ग्रन थकात्मी की ओर से और उनके सभी सदस्यों की ओर से उन्होंने हमें प्रेशित किया है तो इस दुखद अफसर पर भी उनके द्वारा जो है उस स्वागत संदेश को हम स्विकार करते हुए आज के कारेकरम को अग्रसर करते हैं आज जैसे कि आप लोग देखी पा रहे हैं कि हमारा आज का जो विशे है अर्याना ग्रंतक आत्मी पंच्कूला के द्वारा प्रायोजित उसके द्वारा आयोजित और प्रायोजित दोनों हैं और हमारे साथ जितने भी आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स के जितने भी में यह विशे लिया है जो इंटरडिसिप्लिनरी अंतरवैशिक नैशनल सेमिनार के रूप में वो है 21 शत्ताब्दी में भारतिय ज्ञान परंपरा का परिभाश्ट की करणन्ट यहां पर दो शब्द बड़े महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर प्रिष्ठ भूमी को अगर हम मिस कर देंगे या उसको हमने ठीक से नहीं समझ जा तो पूरी भारतिय ज्ञान परंपरा को न तो हम परिभाश्ट कर पाएंगे ना उसकी अफधारणों से हमारा परिचे हो प पाएंगे 21 शताब्दी को समाने रूप से परिभाश्ट तीन चार शब्दों से आप कर सकते हैं इस तरह के जो पांच छे शब्द हैं उनसे 21 शताब्दी को परिभाश्ट किया जाता है लेकिन मामला केवल परिभाश्ट करने का ही नहीं है उसके साथ उसमें जो अंतरनेहित समस्याइं हैं जिनमें कार्मिक समस्या शाब्दिक समस्याइं और अन्य के इतर ग्यान की समस्याइं अन्य मानवी विभाश्ट की जितनी भी समस्याइं है उनको ध्यान में रखते हुए एक विकल्प की ये तलाश करने जैसा है कि जो बश्चिन के द्वारा स्थाप्त मांदंड हैं उन ज्यान के मांदंडों के बराबर क्या हम भारती ज्यान परंपरा में कुछ प्रस्तूतियां दे सकते हैं या नहीं दे सकते और निश्चित रूप से ये हम सभी के लिए एक चुनौति पूर्ण प्रश्न भी है कि भारत में कोई ज्यान परंपरा रही भी है या जिस तरह का हमें एक बायस इतिहास और साहित्य पढ़ाया गया पिछले 75-70 सालों में जिसमें हमें सिर्फ जो है कि निंदा का ही इतिहा हमने पढ़ा देखा और एक निंदा के बाव से हम जी रहे हैं उसमें कहीं पर कोई गुप्ता पीरियट से या उसे पूरवटी कोई सामराज्य इतने बड़े-बड़े हुए हैं काश्मीर में ललिता दित्य का राज्य रहा चोलवंश का रहा उन उपलब्धियों को देखत करके आई और आप सभी जानते हैं कि इस वक्त जो नई पॉलिसी आई है उसमें इंटर डिसिप्लिनरी और होलिस्टिक एजुकेशन के नाम पर आप लोग यह देख सकते हैं भारतियता के लिए बहुत विशेश उपलब्धियां हमारे उपलब्धियों को हमें जो है वो प् स्टार्ट देने के लिए मैं आप लोगों के साथ सांचा कर रहा हूं दो तीन बातें अगरे और यह कुछ एक प्रश्न थे जो मैंने आप लोगों के साथ अपने जब हम लोगों ने सांचा किया था इंविटेशन लेटर बड़े सरल से प्रश्न हैं इन प्रश्नों को हम अ प्रश्न करपा है कि भारतिय घ्यान परंपरा क्या है यह संगत्ता और उपयोगिता के प्रश्न भी है रेलेवेंसी और यूटिलिटी इस सब को हमें देखना है और फिर अगले प्रश्ण पर अगले स्थर पर जब आप जाते हैं तो ज्ञान परमपरा का जो शास्त्री प्रारूप है और जो लोक पक्ष है क्योंकि शास्त्र और लोक के संबंधों को परिभाशित के बगार भी आ है अब इस बात को समझने के लिए आपको दो तीन बातें समझनी होंगी फ्रिष्ट भूमी के तौर पे हलांकि मैंने आरम में दो-चार बातें उसमें से कहीं हैं लेकिन फिर भी इस बात को ध्यान में रखें कि जब हम भारती ग्यान परमपरा की इंडिया में बात करते हैं तो इंडियन कॉंस्टिटूशन और दूसरी तरफ जो आपका इंडिस्ट्रिलाइजेशन टेक्नॉलजी और चितना बिजनेस अड्मिस्ट्रिशन है इन दो के बीच में आप भारते ग्यान परमपरा को परिभाशित करने का प्रियास करेंगे कि आप देखी रहें अपने स्क्रीन के ऊपर कि यहां पर आप एक तरफ भारती समीधान की शब्दावली है जिसके अनुसार आपको कहा जा रहा है कि आप इस तरह का विवाहर करेंगे और इसी तरह से जीएंगे इंडिया में अगर रहना है तो भारती शब्द वैसे मैं य करूंगा और दूसरी तरह मारे पास उद्योग और व्यापार जिसमें हम माट लोगों की अपेक्षा करते हैं उनको जो हम शब्दावली सिखाते हैं और भाशाय सिखाते हैं वो यहां पर है अब इसके बीच में आप जो देख पा रहे हैं वो है कि भारती ज्यान परंपरा के तीन देखने हैं एक तो यह की एस डूर एजन इनज्वाइब अब लोगा हों के और इसका प्रियोग करने वाले दूसरा का इक जो डामेंशन है वो है कि भारती ज्यान परंपरा की जब आप बात करते हैं तो उसके чार लेबल्स है स्थिति को आप सभी पक्षों से जब जानते हैं तो उसको आप आग्यान कहते हैं कि हर तरह से कि कितनी लंबी चौड़ी वस्तु है कितना उसका वेट है कितनी उसके आयाम है ये आग्यान कहलाता है संग्यान होता है संग्यान की स्थिति वो होती है जहां पर आप वस्तु के उन दोशों को भी जानते हैं उसके स्वरूप को स्ट्रक्चर को भी जानते हैं तीसरा स्तर आता है विज्ञान का स्तर जहां पर आप विशे को वस्तू को वो कौन से उसके ऐलिमेंट्स हैं जो उसको बनाते हैं उसको आप समझते हैं और फिर आप प्रग्यान के स्तर पे जाते हैं हलांकि समाने रूप से विज्ञान से उपर हम लोग नहीं जाते लेकिन प्रग्यान का स्तर वो होता है जहां से आप टोटल इन टोटैलिटी वस्तू या स्थीती या हम कहां खड़े हैं और हमारा उससे संबंध क्या है? वो प्रग्यान का स्तर आता है तो जो एक universal knowledge की जिसे हम बात करते हैं consciousness की बात करते हैं वो प्रग्यान के स्तर पर आती है तो भारती ज्यान परमपरा की बात करते हुए हमें इन चार स्तरों का भी ध्यान रखना होगा ये शब्द आपको अजीब लग सकते हैं क्योंकि समाने रूप से ना तो साइंसिस में, सोशल साइंसिस में और साइंसिस में इनको प्रियोग नहीं किया जाता तो इसलिए इन नई शब्दावली से परिचित होने के लिए हमें एक धहरे की आवश्यक्ता है दूसरी आप ये देख पा रहे हैं कि जितनी भारती ज्यान परंपरा है उसके तीन पक्ष और हैं तीन पक्ष कौन से हैं एक है कि ये क्रिशी संस्कृति आधारित है आपको जितनी शब्दावली मिलेगी वो क्रिशी पर आधारित मिलेगी वो किसी न किसी रूप से त्रिशी पर्यावरन, जो भी आप कहना चाहें, धर्ती कहलें, पritवी कहलें, उससे जुड़ी होई है, दूसरा उसका पक्ष जो है वो है लोग का पक्ष, लोग में व्यभार कैसे होता है और लोग संस्कृती क्या होती है, उससे जुड़ा हुआ ह और तीसरा उसका जो पक्ष है जिसे शास्त्र आप कहते हैं, अंग्रेजी में उसको आप knowledge system कह सकते हैं, उसके साथ जुड़े हुएं, तो खुल में लाकर करके ये जो triangle बनता है, इसके बीच में भारती परमपरा का जो कमल है, उसको हमें विक्सित करना है, देखना है, समझना है, और हो सके, तो हम उसे व्यभार में लाने का प्रयास करेंगे, इसके साथ आप screen के उपर देख पा रहे हैं, ये कुछ शब्दावलिया है, ये अवधारनात्मक शब्द हैं, जिसमें मंत्र देता, आप लोग समाने रूप से इसे धार्मिक अर्थों में समझते होंगे, क कि आपने गायत्री मंत्र पढ़ दिया है, ऐसा बिलकुल नहीं है, मंत्र का मतलब है कि आपके जो mental system है, जो आपकी personality को protect करता है, वो basically मंत्र है, लेकिन उसको हमने बना दिया है, कि वो तो किवल एक मंत्र है और किवल धनिया है, Secondly, इसी तरह से जो शब्द देवता है, देवता का मतलब होता है, जो आपको देता है, यह प्रकृति आपकी देवता है, क्योंकि most of the things which has been given to you, because of that, you call them देवता, प्रकृति आपकी देवता है, आकाश आपका देवता है, नदी आपकी देवता है, रिशी जो है वो देखना, जो विजुलाइज करता है, जिसका वीजन होता है, और इसी तरह से जितने भी आगे के सारे शब्द हैं, मैं अभी उनकी व्याख्या में नहीं जा रहा है, और ये शब्दावली मैं इसमें भी दिखा रहा हूं, क्योंकि हम लोग जो प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे है उसका निर्मान करेंगे, और उसको हम प्रियोग में कैसे लाएंगे, उसके साथ वो सारे ववस्ता हम, तो उसमें देंगे, तो यह मैं बात इसलिए भी आप लोगों को बताना चाहता था, तो यहाँ पर आप यह देख पा रहे हैं, कि यह हमारा आज का कारिक्रम है, यह दोश्टी विचार था, जो मैंने आप लोगों के साथ सांचा किया, और यहाँ से यह, लेकिन मुझे दुबारा इसको शेयर करना पड़ेगा, कुछ में सो गया है, लेकिन चलिए अभी मैं जादा उस पर नहीं चाहता, लेकिन हमारा जो कारिक्रम है, उसमें सबसे प्रतम जो हमारे मुख्य वक्ता है, प्रोफेसर डॉक्र सुधीत कुमार जी, जो अंग्रेजी पिभाग पंजाब विश्व विद्याले चंदिगट से हैं, वो हमारे साथ अपना सांचा करेंगे, और उसके बाद दूसरे हमारे जो आदर्णी मुख्य वक्ता है, प्रोफेसर डॉक्र डॉक्र डी के चतुर्वेदी जी, धीरज कुमार चतुर्वेदी जी, जो की सेवा निवरित पूर्व अध्यक्षा है, फिजिक्स विभाग कुरक्षेत्र विश्विद्याले कुरक्षेत्र से, वो हमारे साथ जुड़े हैं, और उसके बाद हमारा जो खुला सत्र रहेगा विचार वे मर्श का, और वो लगपग डेड़े घंटे का रहेगा, पूरी तरह से आप अपनी अपनी बातें हमारे साथ सांची कर सकते हैं, अपने विचार सांचा कर सकते हैं, प्रश्त अंशा कर सकते हैं, अपनी प्रेजिंटेशन दे सकते हैं, और हमारे साथ डोक्टर चंदर कवर्था भारग्दा जी भी जुड़े हैं, जो अपना वकतव्या तरह सांचा करेंगे, बॉंबे से, 10 मिनट का बक्ष, उनका भी बी चाहता हूं कि हलांकि वो विशय अंग्रेजी पढ़ाते हैं लेकिन उससे भी अधिक चित्निया उनका घ्यान भारतिय परंपरा के विशय में है गहन और सूक्ष्म तीनों ही प्रक्षों से वो नितांत प्रशंस्नी है और किसी भी भाशाविद के लिए किसी भी सोशल इसके लिए वह एक प्रतिक भंदिता के भाव को उत्फन करने वाला है और शालू प्लीज आप अपना स्क्रीन शेयर कीजिए आप अभी स्क्रीन मत शेयर के इसके वाज़ा से मैं स्क्रीन शेयर नहीं कर पा रहा हूं जो है जो इंडियन इंस्टिटूट ऑफ एडवांस ट इसके अतरिक्त भारतिय ज्यानपरंपरा पर विभिन स्थानों पर विभिन देश स्रों में भी इनने लेक्टर्स दिये हैं और अर्भेंद GANSधी और इस प्रांवि लोग रहे हैं जिन्होंने भार्टी मानसक्ता को प्रभावित किया है उनके विशे में उनकी विशेष जानकारी रही है कि मैं उनका अधिक अभी नंदन करता हूं हर्याना ग्रंथक आदमी के ओर से और बाकी जितने भी हमारे साथ जुड़े कॉलेजिस हैं उनकी और से मैं उनका हार्दे का भी दंदन करता हूं और साथ ही डॉक्टर डीके चतुरवेदी जी धीरजुच कुमार चतुरवेदी जी उनका भी अगर आप प्रोफाइल देखें तो बड़ा अध्वुत है और आप हरान होंगे कि इतना काम कोई कैसे कर सकता है देश-विदेश में भ्रमन किया देश-विदेश में उन्होंने काम भी किया और सारे ने रिसर्च प्रोजेक्ट किये हैं और अंत में आकर के उन्होंने अपना जो कारेकाल पूरा किया वो कुरुक्षेत्री विश्व विद्याले में किया और वहां वो साइंटिफिक एडवाइजर भी रहे अध्यक्ष भी रहे और भी बहुत सारे काम किये और अभी उन अविधारणाई फिजिक्स को ले करके हैं और जो थियोरी भारत में विक्सित हुई और जो विदेशियों के नाम हमने मड़ दी वो सारी की सारी हमने यहां पर देखी हैं तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए हम उनका हार्दिक अभी नंदन करते हैं स्वाधित करत हैं मैं बहुत जादा उसमें नहीं जाना जाता विस्तार में तो मैं आमंत्रित कर रहा हूं प्रोफेसर डॉक्टर सुधीर कुमार जी को जो कि अंग्रेजी विभाग पंजाब इश्व विद्याले से हैं कि वो हमें दिशा निर्देशन रहें हमारे दोनों मुख्य वक्ता में सुविधा रहेगी तो 30 से 35 मिनिट के वक्तव्य के लिए मैं आमंत्रित कर रहा हूं प्रोफेसर सुधीर कुमार जी सर कि अगे प्रार्थना के साथ रारम करता हूं ओम पूनम दह पूनम दम पूनात पूनम उपथत्त ते पूनस पूनम आदाया पूनमे वाव शिश्यते ओम शांति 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 मैं आभार्व्यक्त करना चाहता हूं प्रिय बंदुवर्क विद्वान चिंतक आश्टोष जी का कि जिन्होंने मुझे आपके आज संपन्न होने वाले इस यग्य में आमंत्रित किया और इस विद्वस्भा के साम के समक्ष जिसमें के बहुत बड़े-बड़े विद्वान उपस्थित हैं अपनी कुछ बातें रखने का अवसर प्रदान किया जिसमें के कुछ मूल भूत बातों पर जो बल दे रहे जो दिया गया है आश्टोष ची द्वावारा वह कितना समीचीन है और वह कितना कितना म भारत में जिन बातों को लेकर जिन दिशयों को लेकर एक राष्ट्रिय मानस में जो उहापो और उथल पुथल की इस्तिती है वह कमोबेश इस भारतिय ज्यान समवेदन शीलता की जो कमी है हमारे राष्ट्रिय जीवन में उसके कारण है संखेप में मैं यह कहूं कि आज हमारे उपर जितने बाहे आक्रमण हो रहे हैं जो वेमर्शिक आक्रमण हो रहे हैं और भारत के अपने राष्ट्रिय जीवन के अंदर जो एक उथल पुथल है जो एक जिसे अंग्रेजी में कहते हैं एक होता है इंप्लोजन दाट देर इसे क्राइसिस विच इंप्लोडिंग फ्रॉम विदिन तो एक तो बाहे आक्रमण है हमारी एक राष्ट्रिय असमिता पर और एक हमारे अंदर ही जो हमारी अंतर चेतना है उसके अंदर एक अंतर दुंद चला है और उसका मूल कारण यह है कि 1835 से जो हमें मेकॉले का सिस्टम मिला था जिसमें भारतिय ज्यान परंपरा और प्रणाली और पधती थे हमें जिस सुर्ण कर्स कि सुनियोजित शच्द्यंत्र के तहथ जिसे हमें अहरं किया गया था 1947 के बाद से सब्सक्राँ मित्रों हमें उसी सुनियोजित शच्द्यन्तर्कार ही जिसे हम कॉस्पिरिट्रिटिय क्यांग एक education system दिया गया हमें ग्यान परंपरा से हमें हमारी अनभिग्यता रही प्रमान आप कहें कि भी यह तो तार्केक मंच है यह कोई यह कोई आध्यात्मिक मंच नहीं है तो आप पूछ सकते हैं कि प्रमान क्या है तो पहले आप अपने जो भारतिय ग्यान परंपरा में आज आपकी टेक्स्ट बुक्स हैं जो उनके द्वारा संपादित डिक्ष्णरीज हैं शब्द कोश हैं जैसा एंसी एंसी आटी की डिक्ष्णरी देखिए डिक्ष्णरी ऑफ history देखिए जो एनसी आटी बनाई है उसमें इन अवदहारीं की जिनकी की बात अभी आश्क्रों डखिए और समाज की अवदहराणा देखिए उसमें संस्क्र nuevas आवदहारणानां तो अल्हेश्णालों की अंगरेजी में उपलब्ध्ध्व मतलब है कि आपको कितने सुनियोजिक तरीके से एक तरह से अच्छा आश्टोष जी थोड़ा विवधान आ रहा है मैडम शिक्राप प्लीज आप जो भी अंडिजारिकल माइक हैं उनको आप करें अब डॉक्टर चंद्र कंवर जी प्लीज अपना माइक आप करिए तो मैं आप से संचेप में यह कहना चाहरा था कि आप अपनी स्वयम जो हमारी ज्ञान जो स्वयम भारतिय तंत्र में शिक्षा प्रणाली डवलप हुई जिसका हमने विकास किया उसमें हमने कितनी अभारति प्रणियता लादी हमने स्वयम अपने को सेलf एलियनेड किया हमने अपने को अपने ग्ञान के केंदर से और जो हमारे हैं ज्यान का देखिए जो राष्ट्री शिक्षा नीती हैँ उसमें साफ लिखा है अब यह पहली शिक्षा नीती है जिसने किये कहा कि प्राचीन और सनातन भारतिय ग्यान और विचार की सम्रद परंपरा के आलोक में यह नीत तैयार की गई है ध्यान रहे इसमें ना मैकॉले है और ना वो सुतंत्रता के बाद का वह पाश्चात्य वह अबिजात्य वह पाश्चिमोन मुखी जो भारतिय तंत्र था इसमें समाहार किया गया है अब मैं आपको अब्धारणा बता रहा हूं हमारे एजुकेशन की पॉलिसी बनी शिक्षा की नीती नहीं बनी यह अब्धारणा के प्रश्चन है education comes from edu care that is a latin it's a latin root edu care comes from what comes from indo-european roots and the meaning of those indo-european roots is to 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 make someone lead others तेखिये ध्यान दीजिये education का जो मुख्य अर्थ है जो मूल अर्थ है जो उसका नहरुतिक अर्थ है education का because we are making education or education policies यह भी कहा जा रहा है new education policy लेकिन यह चूंके शिक्षक को केंद्र में लेकर बनाए गई है इसलिए इसमें अवधारनात्मक और सामाजिक और सांस्कृतिक मूल विरोध है इसमें उन education policies से क्यों एडुकेर का अर्थी होता है to enable you to lead others now there is no ethics involved in education etymologically मैं आप की व्यत्पत्य के आधार पर बता रहा हूं अवधारना के आधार पर बता रहा हूं कि पूरी पास्चात्य एजुकेशन का जो इसलिए ध्यान रहे उननिश्वी शता पर रहा है आपको एजुकेशन का जो पास्चात्य विमर्ष में जो ता कंतर और इसलिए ध्यान रहे उननिश्वी शता सब्सक्राब्दी से पहले पूरे पस्चिम में कोई एजुकेशन सिस्टम नहीं था या आप बहुत गौर करने की बात है कि जब इंडस्टियल रेवलूशन उत्पन होती है इंडस्टियल अलोंग इंडस्टियल रेवलूशन कम्स दी फोर वील्स ऑफ एजुकेशन ना वो उसी प्रकार का अर्थिक मानव का निर्मान करना चाह रहे थे जो के संपूर्ण विश्व में अपनी सर्वगरासी भोतिक्तावादी दर्श्टियूश से विश्व को अपना उपनिवेश बनाए इसलिए एजुकेशन और वो जो उनका भुतावादी विमर्ष है विमर्ष है जो उपयोगितावाद का विमर्ष है उसको अलग अलग नहीं किया जा सकता वहां विश्ण पुराण का यह श्लोक वहां नहीं है कि विद्या या ज्यान वही है जो मुक्त की और ले जाए जो सर्व की मुक्ति की और ले जाए ज्यान रहे हमारे यहां भी आप इशावाश्यों पनिशद देखिए तो वहां पर विद्या और अविद्या दोनों की उपासना वताई है वही समाज वही संस्कृति अपने धे को प्राप्त कर सकता है वह घ्यान कर्म भक्ति इन सब के संयोग से इन्हें समायोजित करके जो समाज जो समाज अविद्याम्रत्युम्तिर्ट्वा विद्यामम्तुमुश्णुते जो अविद्या जो हमारी material knowledge है जिसे आप secular knowledge कहते हैं knowledge जिसका आप इस्तिमाल करते हैं यह शब्द भी देखिए कि knowledge is power western discourse आप देखिए पूरा फुको आपको बताता है कि किस प्रकार से हम ज्ञान के माध्यम से सत्ता या वर्चस्व को स्थापित करते हैं उन पर जिनके पास वो ज्ञान नहीं है इसलिए एक प्रकार की अनैतिक शक्यकत्र करने का संग्रह करने का माध्यम है पश्चिम का जो सबसे बड़ा चिंतक है जैसे सार्थ जैसे फुको जैसे निच्षे उन्होंने कहा कि इनके ज्ञान परंपराओं में क्योंकि उनकी परंपराएं मूलता है मूल के इंद्रित नहीं है धर्म के इंद्रित नहीं है यह ध्यान रहे भारती जब हम भारती यह ज्ञान परंपरा की बात करते हैं तो उससे धर्म और मुक्ति यह धर्म और मुक्ति यह दो मूल बीज हैं यह बीज और तीसरी अवदहरना जो है वो पुर्शार्थ की है जिसमें के धर्म अर्थ काम और मोक्ष हमारे ज्ञान परमपरा इन दौनों को लेकर चलती है यह जो क्राइसिस होई यह जो आधुनिकता की जब हमारी उपर चपेट पड़ी उसमें हमारे उपर जब प्रहार हुआ तो हम उसी प्रकार से आधुनिक बनने को कहा गया बात देखिया गया लगबग और उसमें हमारे भारती ही सबसे ज़्यादा अपराधी सिद्ध होते हैं क्योंके गांधी को जिस तरह से अलग किया गया आनंद कुमारसवामी को जिस तरह से अलग किया गया श्रिया रिबिंदो को को जिस तरह से अलग किया गया अंबेडकर को जिस तरह से अलग किया गया स्वामी विवेकानंद को जिस तरह से अलग किया गया स्वामी दयानंद सरस्थती के विमर्ष को जिस तरह से अलग किया गया आपने अपने इसके लिए कोई भी मैकॉले जिम्मेवार नहीं है मैकॉले उपर दूसरी जिसे आप तुर्क इस्लामी शक्तियां कहते हैं जिन्हों ने हमारे उपर बहुत बड़े प्रहार के तो मैं आपसे कह रहा था है कि जो एडूकेशन का मूल ही वह हेएक मूल वही Carney सत्ताप्राप्त करने की आगे आने कबजा हसल करने का विमर्श है तो इसलिए यह तो मूलत है उपने वेश्वादी विमर्श ही हुआ हमारे यह विमर्श है शिक्षा का अब जब शिक्षा का मूल अर्थ देखिये शिक्षा की शिक्षा का क्या मतलब है आप देखिये शिक्षा का मूल अर्थ देखिये शिक्ष to help others to wish to help others to wish to give to offer one services to to impart knowledge शिक्षधातु से आप देखिए शिक्षधातु से शिक्षार्थ आईए सेवार्थ जाईए हमारे यह अभी भी कहा जाता है क्योंकि आपको शिक्षा के अंदर आपको नीतियों का या मूल्यों का सन्निवेश नहीं करना है शिक्षा की अवधारणा ही मूल्यों पर आधारित अवधारणा है जैसा कि मैंने आपसे बता कि संस्कृत में किसी आचारे से पूछिए चाहे मोनियर मोनियर विलियम्स लीजिए चाहे वामन शिवराम आपटे लीजिए शिक्षधातु से शिक्षा का आशय क्या है उसके मूल अर्थ क्या है तो शिक्षा एजूकेशन नहीं हो सकती मेरा मतलब यह एजूकेशन शिक्षा नहीं हो सकती और यह कितने सुंदर अर्थ का एक कावे ग्रंथ है हमारे अगनिशेखर जी का उन्हों की दो लाइने आप सुनिए पहले फिर मैं आपको प्रसाद की पीला बताऊंगा कि माइनी में किस प्रकार से तो ललद्यद में क्या कहते है अगनिशेखर जी सुना है परम व्योम में रहता है शब्द और अर्थ सोवचेतन यग्य से जो स्वयम में चेतन है दिहाण रहे है यह स्वयम में चेतन होना चाहिए लेकिन स्वचेतना क्या हमारे पास है स्वचेतना में नहीं को इलोग तक जाएगी नहीं तो आप अ क Child को कोई शिक्षा कहते रहेंगे नहीं तो आप समाज कोई सुसाइटी कहते रहेंगे जैसा मैंने आपसे यह पहले बताया यह मुद्ध है इन भेदों को न समझते हुए अगर हमने अपनी चिंतन परंपरा हमारा जो चिंतन मनन और निद्यासन है जो हमारे साधन है ग्यान के अग आप नॉलिज को घ्ञान कहते रहेंगे लेकिन आप थो पश्चि में उसी के साची में उसी के खाचे में बढ़ते हुए ऐसी के खाचे को अपनी उपर अध्यारोपित करते हुए आप एक mimic man बन जाएंगे एक mimic Indian बन जाएंगे आप एक नकल्ची भारतिय बन जाएंगे ये जैसे मैंने आपसे बताया कि शिक्षा नीती कहती है और मैं ये कोट कर रहा हूँ आपकी भारत की शिक्षा नीती प्राचीन भारत में शिक्षा का लक्ष सांसारिक जीवन अथ्वा इसकून के बाद की जीवन के तयारी की रूप में ज्ञान अर्जन नहीं बल्के पून आत्मग्यान और मुक्ट के रूप में माना गया तक्षिला नालंदा विक्रम वल्लवी जैसे प्राची भारत के विश्विस्तरी संस्थानों में अध्यन के विविद छेत्रों में शिक्षण और शोद के उचे प्रितिमान इस्थापित किये थे चरक, शुष्रुत, आरिबट, विरामेर, भासकराचार, ब्रह्मगुप्त, चानक, चक्रपाणी, माधव, पाणनी, पतंजली, नागार्जुन, गौतम, पिंगला, शंकरदेव, तोलकापियार, तिरुवल्लुवार, गारगी, अपाला, आदेशंकर, वल्लवाचार, आप ज जिसके पास है, अकेली, और अविद्या नहीं है, भी घने अंदकार में जाएगा, अंदम तमस प्रविशंती, अंदम तमस प्रविशंती, और जो सिर्फ जिसके पास अविद्या है, जिसके पास अध्यात्मिक विद्या है, या जिसके पास विद्या है, ब्रह्म विद्या और लौकिक विद्या नहीं है वह भी घने अंदकार में और वह भी घने अंदकार में जिसके पास लौकिक तो है जिसके पास कर्म समवेदी विद्या तो है कर्म के इंद्रित विद्या तो है जिसे अविद्या कहा गया लेकिन जिसके पास अध्यात्म नहीं है तो फिर रास्त क्या है तो रिशी कहता है तो रिशी यह कहता है कि विद्या और अविद्या को जो सम्यक प्रकार से धारण करता हुआ जानता हुआ और जो जो समाज और संस्कृति और विश्व में जो अपना रास्ता बनाता है वह अविद्याम्रत्युम्तिर्त्य। हमें अविद्या भी चाहिए, हमें material knowledge चाहिए, इसलिए अगर कोई भी विचार, श्रेष्ट शोध, श्रेष्ट संकल्प, प्रकल्प, अगर किसी भी विश्व में कहीं भी है, हमें उसे धारण करने में कोई भी आपत्य नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये उस फुकोल्डियन जो knowledge इस पावर से अलग होना चाहिए, और इसके लिए विद्या अवश्यक है, और इसलिए उन्हों कहा, अविद्याम्रत्युम्तिर्त्वा, विद्यायाम्रत्यु कि मुक्ति की ओर सिर्फ विद्या ही ले जाएगी जब वो अविद्या से सहियुक्त होगी, इसलिए जैशंकर प्रसाद ने ज्यान रहे 1936 में जब वो कामाईनी लिख रहे थे, तो उन्होंने देखा, कि हमारी क्रिया कुछ और है, कर्म कुछ और है, ज्यान कुछ और है, इ सारी आधुनिक्ता का जो तंत्रम पर आरोपित हुआ, उसमें क्या है, हमारा ज्यान की पीला क्या है, वो कहते ज्यान दूर कुछ, ज्यान दूर कुछ क्रिया भिन्न है, इच्छा क्यों हो पूरी मन की, एक दूसरे से न मिल सके, है विडम बनाया है जीवन की, इसलिए मित्रो ये जो एक स्कीमा बनाया है, ये जो एक युक्ति का निर्मान कर रखिया है, हमारे रिशियों ने, के विद्या और अविद्या, अपरा और परा, जिसे आपने शिल्प और कला और विद्या में विभाजित कर दिया, आप अनंद कुमारा स्वामी और गांध है, दोनों में कोई भेद नहीं है, मित्रो अगर आप हमारे याँ आप शॉर्ति और इसमृति और शास्त्र ये तीनों साथ साथ चलते हैं, आप देखिये कि मैं अभी एक काम सूत्र पढ़ रहा था, काम सूत्र में 64 प्रकार की विद्याओं का विवरान है, 64 प्रकार की ती ये उन 64 प्रकार की विद्याओं में आपके नाखून काटने से लेकर आपके सारे साइंटिफिक डिसकवरी, साइंटिफिक इन्वेंशन्स, आपकी जिसे आप कहते हैं सेकुलर साइंस, इंपिरिकल साइंस, वहां से लेकर आपकी गार्डनिंग तक, जोतिश तक, कावे शा हमें उसमें डिप्लोमेसी, हमें कूटनीती, दंडनीती, आध्यान रहे, आनवीशिकी, त्रई, वार्ता और दंडनीती, ये आचारे चालक के कहते हैं कि चारों आवश्यक हैं आपके लिए, आप कामसूत्र पढ़ रहे हैं तब भी आपको रिमाइंड ये कराया जाता है, आप महाभारत पढ़ते हैं तब भी आपको ये रिमाइंड कराया जाता है, आप रामायन पढ़ते हैं तो आप शुरू से जरा देखिए, आप अयुद्या का वणन देखिए और लंका का वणन देखिए, आपको पता होना चाहिए कि किस प्रकार की विज्ञान पर आधारि ये दौनों महान नगर थे, बिन मिन संस्कृतियों में जिस प्रकार से निर्माण हुआ था लंका का, विभिन जीवन द्रश्टी के अंतरगर, जिस प्रकार से अधिया का निर्माण होता है, उधर्शन पढ़िए आप, और इनकी उपर गरंत भी हैं, सबसे बड़ी बात य हम दो-तीन लाख मैनिस्क्रिप्ट्स हैं, जिन काके अभी अधियन किया जाना बाकी है, शेश है, जब ये भारती भाषाओं में वो घ्यान उपलब्द होगा, देखिए, मैं आपको बताओं कि कुछ बहुत अच्छा प्रयत्म भी हो रहा है हमारे हां, हमारे हां भारती इं लब्द कराई जाए, क्योंकि it is only through the medium of English that we can present our knowledge system in the global space, now this is a blunder of the first order, किसी भी स्वाधीन समाज में सबसे पहला ज्यान की निर्मिति उस समाज की भाषा में होती है, इसलिए यह पहली शिक्षा नीती है, जिसने के यह लगबग अनवार कर दिया था, कि ज्यान जो हो, ज्यान की संप्रिशणी इता जो होनी चाहिए, ज्यान को का वितरण जो होना चाहिए, ज्यान की उपलब्दता जो होनी चाहिए, वो भारत की भाषाओं में हो, तो यह जो पुस्तक आई इंडियन नॉलिज सिस्टम, concepts and applications, यह महादेवन, रजत जी और और आरेन नगेंदर जी ने संयोजन है, सभी प्रकार से इसमें संयोजन है, और कहा है कि किस प्रकार से, वे भारत की जो सनातनी प्रग्या है, जो सारस्वत परमपरा है, उस पर ही आधारित है, लेकिन अगर यह भारत की ज्यान परमपरा, भारती भाषाओं में सबसे पहले नहीं आती, जो परस पर पादरत हों जैसे के हमें आज यह discussion अगर हम अपनी पंजाबी और हिंदी में कर रहे हैं तो यही discussion के बिंदू कंणर में भी हो रहे हों तमिल में भी हो रहे हों और तमिल और हिंदी के बीच में क्या समवाद की स्तिती है कंणर और हिंदी के बीच में समवाद की स्तिती क्या है अगर बंगाली और हिंदी के बीच में समवाद मात्र अंग्रेजी के माध्यम से होगा तो ये हमारी हार है फिर पराधीनिता के दुष्चक्र में फसेंगे ज्यान रहे गांधी ने हिंद सुराज में और उससे बड़ा स्टेटमेंट है नहीं कोई कि भारत की आने वाली पीडियां शिराप देंगी अंग्रेजी पढ़े लिखे पश्चिमोन मुखी बध्यकों को जो इस भारत की गुलामी के लिए पराधीनिता के लिए मूलत है जिम्मेदार है ये गांधी ने उनिस सनों में हिंद सुराज में लिखा मेरे ख्याल से गांधी ने जितने अपशब्द और विवेकानन्द ने भारतिय अंग्रेजी बोलने वाले पश्चिमोन मुखी ध्यान रहे अंग्रेजी से विरोध उनका नहीं है अंग्रेजी के वर्चत्स से मुझे आप उस चिंतक का नाम बताईए आप टैगोर को लीजिए श्रियर अरविंदो को लीजिए आप ये चिंतक ऐसे थे जिन्होंने अदभुत अंग्रेजी में लिखा है स्वामी विवेकरन को लिए लेकिन इनका अंग्रेजी के वर्चत सो का विरोध देखिए भारत के ग्यान को अंग्रेजी में प्रस्तुत किया जाए इसके लिए मुझे आख्यान बताईए इसका विरोध है क्योंकि अंग्रेजी के साथ इसलिए अंग्रेजी का एक सेतू का का करें जहां हमारा वैश्विक विमर्ष आता है लेकिन अंग्रेजी वहां बहुत बड़ी बादा हो जाएगी अगर भारतिय ज्यान और विद्याओं का प्रचार प्रसार अंग्रेजी के माध्यम से अब भी होता रहेगा इसमें बहुत बड़ा परवर्तन आ रहा है मित्रों हम इस अंकल्ब दिया गया है उन्होंने कहा कि यह 19 भाषाओं में अंतह संचरण का एक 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 बना रहा है भारत सरकार भी इसी प्रकार के अपने जो उनका आईटी हैं उनमें उस प्रकार से वह सर्च एंजिन्स बनने हैं जिन से और वह अनुवाद के एंजिन्स जिनमें के भारतिय अवधारणाओं का भारतिय भाषाओं में अंतर संचरण हो अनुवाद हो लेकिन अंग्रेजी के माध्यम से नहों मित्रों तभी आप यह देखेंगे कि धर्म का जैसे धर्म का अर्थ है समाज का अर्थ है ज्यान का अर्थ है यह तभी विवस्थित हो पाएंगे हमारी चिती के अंग बन पाएंगे राष्टर के जीवन के अन्य था अन्य था हम लोग जैसे ही कहेंगे कि यह यह चुंके प्रिंस्टन और येल और हावर्ड में यह फलाने जो आज की वोकिजम चल लए है जो आपकी उपर एक प्रहार हो रहा है यह अनर्थक नही दो वॉल्यूम में आचायर कपल कपूर जी ने आयाया शिमला में और यहाँ पर तयार करवाई भी के पॉब्लिकेशन से मित्रों जरा पढ़िए उसका इंट्रोडक्शन पढ़िए उन्होंने कहा कि जब तक हम इस अमर बेल रूपी यह जो अंग्रेजी वर्चस्व है यह जो भिन्यता है हमारी इस भिन्यता को पहचानना होगा हम लोग बहुत अबिन्यता और अद्वयत की बात करते हैं बिना द्वयत को जाने अद्वयत का कोई अर्थ नहीं रह जाता स्वबोध और शत्रवोध यह दोनों जरूरी है और इसलिए आचार राजी मलुक्त्रा की जो बुक के दो लेटेस्ट बुक्स हैं, उसमें एक तो यह, जिसने Artificial Intelligence and the Future of Power, आपके सारे ज्यान, आपकी इसमृतियों को, शृतियों को, संस्कृतियों का किस प्रकार से systematic अपहरण हो रहा है, systematic abduction हो रहा है, digestion हो रहा है, and then super imposition on all of us through the western perspectives, उसका अदवोत, शड्यंत्र का उन्होंने उजागर किया, और जो दूसरी किताब अभी जो आई उनकी, Snake Sinda Ganga, यह जो Snake Sinda Ganga है, यह जो breaking India forces है, यह किस प्रकार से आपकी ही ग्यान, जैसे आपकी भगवत गीता है, आपका राम चरित्मानस है, पर प्रहार हुआ न, हम सब लोग कि कौन सी भगवत गीता है, यह कौन सी वन विवस्ता है, यह कौन सी जाती प्रता है, जिस पर हमारा ही एएक हिंदुस्तानी हमारा ही एक राष्ट्रिक हमारा ही नागरिक कह रहा है कि यह तो व्यर्थकी किताब हैünkने जला दीजीए मित्रो ध्यान रहे यह जो स्नेक सिंधा गंगा है अज़र हम अपने बच्चों को उन मूछ अभधारणाओं के जो हमारे ग्यान की मूलव धारनाएं हैं उन पर हम नहीं ले जाएंगे तो ये जो सनेक सिंदा गंगा है ये आपको इस प्रकार के विमर्ष की ओर ले जाएगी जिस प्रकार के विमर्ष में जैसे मैंने आपको बताया कि गायतरी चक्रवर्ती इस पे वॉक ने कहा कि वेद आ मुलता इस्त्रीविरोधि है मित्रो इससे वणа अनर्थ किया हो सकता है गायत्तरी चक्रवर्ती इस पर इस्त्रीवाद चारीवाद सबसे वड़ी नायका है पास्चाति विमर्ष को उसका जैसे कहते ना रश्र सिद्धान्त में कि आलंबन और उद्धीपन उनका आलंबन तो वो सवयम है और उद्धीपन है महाश्यतादेवी आप बताएं महाश्यतादेवी के विमर्ष को लेकर अगर आप यह सिद्ध करने जाएं कि यह भारती वैदिक सनातन परंपरा है जो सतीप्रथा के लिए विद्वाओं के जलाने के लिए जिम्मेदार है जब कि रिगवेद के का जो नवा मंडल है उसमें आप पढ़िये जरा वो कहता है रिशी रिगवेद का कि इस्त्री तेरा तेरा जिसको तुने प्रेम क किया वह पती तेरा वह प्रेमी अब निश्प्रान हो कर पड़ा है उठ उठ अपने वस्त्रों को धारण कर और ग्रहस्त में जाकर अपने दायतों का निर्वाह करती हुई आगे बाद इस दा इस इस एक्जेट रिगवेदिक वर्स इस इन डिफेंस आफ सतीप्र्था इस कि अदिस इसे डीसेबलिंग वर्स और इनेबलेंग वर्स या तो इस तरीकों जिसका पतर यह को एक वर्स आपको बता को हमारे पूरे दर्शन को पहशिमि पहरति मैं पहचिम की परवाह नहीं करता मैं मुझे अंग्रे अमेरिकन्स और येरोपियंस से कोई वेंडी डॉनिगर और शेल्डन पॉलक से उतना कोई पीला नहीं है पीला हमें अपने अपने ही भाईयों और बहनों से है जिन्हों इस प्रकार से वर्ण विवस्था विवस्था से शोशीली मोबायल , वह शूद्र हो सकता वह सकता है वही वैश्य कपी विव शूद्र हो सकता । रिष्जन की में मिलape supports शोद करते हैं पो सिर्फ रिषर्च करते हैं शोद्स नहीं करते फिर बात अब दहरना कि आ गई भारती ज्नन परमपरा में शोद की परमपरा है हमारे यहां खोज की परंपरा नहीं है हमारे यहां शोध के अंदर ही खोज है क्योंके शोध में शुद्धी है one who is practicing research one who is doing shodh gets a shodhit first he or she as a shodhak has to purify himself or herself and then in the process of this shodh which is the process of purifying knowledge you expand knowledge reform knowledge reconstruct knowledge but this knowledge should also point to the aim of shodhan samaj ka shodhan hona chahiyeyeyee hmm ईसलिए we don't have to affiliate ourselves to SDGs इस्टेनबल डिललपमेंट गोल से हमारे यह सत्र है यह हमारी भारतियों को हमार अथरोवेद का भूमी सूक्त पढ़ लीजिए आप सरस्वती सूक्त पढ़ लीजिए उसी ज्ञान से आपको अर्थ और काम की प्राप्ति होगी ज्ञान रहे अर्थ और काम हमारे हां दोनों पुर्शार्थ हैं और उनकी मित्रों यह अकारणा नहीं है कि भारत को ही केंद्र में लेकर और सारे पाष्च जगत से और सारे पश्च्यम से अटेक्स हो रहे हैं वो सारे किंद्र में भारत और भारत में ज्ञान चला-जाता है अगर यहां आर और द्रवन का भेद नहीं है यहां North South East और West का भी भेद नहीं है वही सरस्वती का प्रवाः हमें पुन्हे पकड़ना है और उसके बाद आनो भद्रा सक्ति विश्वता हमारे पास जोभी भद्र है उसका स्वागत है वह हमारे प्रवाह में मिलेगा और हम उसका ना अगर ग्यान आपको तकी और ले जाता है तो ग्यान भी अलग है नॉलिज से और स्वतन्तरता फ्रीडम नहीं है फ्रीडम और इंडिपेंडेंडन्स के इतने निगेटेव अर्थ है पस्चमी आप पस्चमी कोश देखिए Oxford English Dictionary देखिए फ्रीडम और इंडिपेंडेंडेंस अर्फ राइटेनिग टांप्स वेरेज स्वतंत्रता, स्वाधीनता और स्वराज इन तीनों शब्दों के सनातन अर्थ देखिए, शुरुती परक अर्थ देखिए, कितने उदात हैं, कितने व्यापक हैं, इसलिए मित्रों मैं वहापरवानी को विराम देना चाहूंगा, कि जो हमारे उपर समग, जो हमें आवश्यक्ता भारतिय ग्यान परंपरा को जानने की क्यों है, वह एक यह कि हमें लोट फिर कर अपने सारे विशयों में, जो विशय आज आपको खंड-खंड रूप से पढ़ाए जाते हैं, कि यह विशय हैं, यह सोशल साइंसिज और हुमेन साइंसिज हैं, इनको पुन्हे समगरता रूपी ज्यान के दर्शन से समझना होगा, इनका एक मैटรिक समझना होगा, जब आप उस मैट्रिक सो समझ लेंगे, उसके जीव द्रव को समझ लेंगे, तो ज्यान की जो भिनताएं हैं, जो अनशाशन जन्य जिसे आप बहु ग्यान की एक अद्वैत की इस्तिति आप में उत्पन होगी कि हमारा माली माली नहीं कहलाएगा एक साइंटिस्ट होगा ऑफ दा गार्डन आपने आपको ध्यान हो कि पश्चिम में किस प्रकार से हमारे यहां का प्राकृत ग्यान जैसे प्लास्टिक सरजरी हमारे यहां का वैशेशिक किस प्रकार से गया हमारे यहां शोद की इस्तिती वही है जो न्याय के 16 एलिमेंट्स हैं और जो 26 वैशेशिक के तत्व हैं इससे बड़ा इंपिरिकल दर्शन पूरे विश्व में नहीं है जिनने अपने बहुत इक्तावादी होने पर बहुत बड़ा गर्व ह वह आएं और वैशेशिक दर्शन पढ़ें वह आएं और न्याय दर्शन पढ़ें वह आएं और सांक्य दर्शन पढ़ें जिनमें इश्वर अनुपस लगवाग अनुपस थे लेकिन जिनके केंद्र में क्या है धर्म और मुक्ति निश्रेस और अथा तो धर्मजिक असा य तेरी जो भी अशुद्धियां हों तुटियां हों उनको छमा कीजिएगा बहुत-बहुत धन्यवार जॉक्साद आपने बहुत ही व्यापक जितने इसके आयाम थे उन सभी आयामों को सपर्श करने का प्रयास किया है और उसमें आपने जो अंतर द्रिष्टी देने का सफल प देया हुआ है उसके मुकाबले में अपना एक नेरेटिव डिजाइन करना और अपने को तलाशना ये एक बहुत श्रम साध्य कार्य है क्योंकि हम लोगों की सोच और कंडीशनिंग जिस तरह की बना दी गई है और बन गई है पिछले सतर पिछ साल में वहां पर अपनी बात करना मुझे लगता है कि एक बहुत चुनौती पूर्ण बात है ये लेकिन फिर भी लोगों ने साहस किया है और अपना ग्यान अपनी भाशा अपना विचार उसकी वैश्वित्ता क्या है उस सारे के लिए जो प्रयाज कर रहे हैं उसके लिए मुझे लगता है वो सभी घ्र sell करकर के सारे विच्व को देखूँगा तो ऐसे लोगों का हम साथ देते हैं और ऐसे लोगों के प्रति अपनी असम्ति भी जताते हैं जो केवल अपने ही ज्ञान को और अपने ही भाव को तो हमारे उपर लादने का प्रयास करते हैं तो मैं आपकी बातों को ओपन हाउस डिसकेशन में हम अभी लेंगे जब खुली चर्चा करेंगे लेकिन उससे पूर हमारा आज का जो दूसरा मुख्य वक्तव्य है जिसको हमने ज्ञान के पक्ष से लिया है क्योंकि ये पूरी त फिजिक्स, सोशल, केमिस्ट्री और जितने अन्य साइंसेस हैं उनके साथ को दील करेगा तो उसके लिए हमने विशेश रूप से साधर आमंत्रित किया है प्रोफेसर डॉक्टर धीरज कुमार चतुरवेदी जी को जो की पूर्वर ध्यक्ष हैं फिजिक्स, विभाग कुर है मेरी बात, डॉक्टर चतुरवेदी जी, आप सब सुन पा रहे है मेरी बात, मेडम कामना देखिए उनका, सॉरी, शीखा जी देखिए जड़ा उनके, माइक तो नहीं आफ, और क्या वो जुड़े हुए हैं हमारे साथ, आप देखिए, अवाज आ रही है, नमस्कार, जी जी सर, मैं आपको धन्यवान से क्या हूंगा, इस गोश्टी में आपने मुझे आमंत्रित किया, कि मैं अपने विचार आप सब से सांजा कर सकूँ, आज का विशाय बहुत ही अच्छा विशाय है, जिसमें कि हम अपनी जो तो एजूकेशन प्रेणाली है, उसको चेंज क्यों करना चाहते हैं, और दूसरा है कैसे करना चाहते हैं, तो इन दोने ही चीज़ों पर मैं बात करूंगा, तीसरी बात जो अभी चल ले थी, कि हम अपनी भासाओं में ग्यान को क्यों नहीं लेते, इन तीन में बात करूंगा, पहली चीज मैं बात करना चाहूंगा, कि साइंस के बारे में, कि मैंने अभी ये किताब लिखी है, साइंस इन इंडिया, तो 24 जन्वरी को मेरा एक लेक्चर था, गोड़गाउं के एक स्कूल में, ये ओनलाइन था, छटी क्लास के विद्ध्यार थी थे, तो बड़े ध्यान से बच्चों ने सुना, और उसके बाद एक बच्चे ने मुझसे पूशा, कि आपको ये मोटीवेशन कहां से आया, इस क्यों आया, कुश्चन बड़ा अच्छा था, तो मैं यहीं से अपनी बात सुरू करूँगा, कि इस विषय का मोटीवेशन मुझे क्यों आया, और कहां से आया, कि इंडिया में और विदेशों में मैंने काफी वर्सों तक काम किया, और जब भी कोई साइंस की किताब हम लेते थे, तो हमेशा कोई भी खोज हो, उसमें या तो अमेरिकन होते थे, या यूरोपियन नाम है, हिंदुस्तानी का कभी नाम नहीं सुना सिवाए सीवी रमन के, तो ऐसा लगता था कि क्या साइंस सिर्फ वेस्ट की साइंस है, अगर वेस्ट की साइंस को देखें हैं, तो सारी साइंस 16 सताबदी से सुरू होती है, 16 सताबदी से पहले उनका कुछ भी नहीं है, तो पुश्चन आता है क्या 16 सताद्धी से पहले साइंस नहीं थी तो अगर साइंस नहीं थी तो हमारे यहां कैसे इतने अच्छे मंदिल बन गए बहुत सारी चीजें हुई और हमेशा सुनते थे कि हमारा ग्यान बहुत ज्यादा है हमारे सास्त्रों में साइंस है लेकिन क्या है हमको नहीं पता क्योंकि हमको सास्त्री नहीं पता तो यहां से मैं शुरू करूंगा चार चीजे मैंने यहां पर प्रश्चीजें ली हैं कि हमारा mathematics astronomy क्या था कि एंशियन इंडियन साइंस क्या थी इन्वरेंट साइंस क्या थी मेडिसन क्या था और इंडियन काउज मैंने चूच किया है क्योंकि गाए को हम बाता है कहते हैं तो हम बाता इसको क्यों कहते थे यहां से मेरा शुरू है अब शुरूगात करने से पहले जैसे अभी हम बात कर रहे थे अब मेकाले से शुरू करते हैं तो हमें समझना पढ़ेगा कि मेकाले का रीजन क्या था क्यों उसने इंग्रेजी सच्छा यहां पर लाया तो अगर आप उसका वासर सुनें उसकी इंटरनेट पर भी अवेलेबल है और ऑफीसे रिकॉर्ट्स में भी है उसने दो चीज कहीं थी उसने कहा था क्योंकि वह इंडिया घूमा था उसने अपनी रिपोर्ट जो बिटिश संसद में दी उसमें उसने कहा कि इंडिया को मैं सारे जगह घूमा हूं और साउथ इस्ट वेस्ट और इंडिया का जो लेटरेसी लेट रेट है वह 92 परसेंट है तो उससे कहा गया कि वहीं बताओ रीजन वाज क उसने कहा साउथ में हंडेट परसेंट है और बाकी जगह वेरी करता है बट 80 से कम कहीं नहीं है और ओवर अल इंडिया का लिटरेसी लेट 92 परसेंट है तो फिर दूसरा क्यों से किया गया कि वहां कौन से लोग आते हैं क्योंकि हमारी सुसाइटी को जैसे मनु का नाम लिय हैं तो उसने कास चारों वर्डों के लोग सिच्छा पाते हैं तो इसलिए यह कहना कि सिर्फ एक सर्टेन विसेश समदाई को सिच्छा का अधिकार था बाकी वह था ही नहीं बिल्कुल गलत है थिर वहां किसी MP ने पूछा कि ब्रिटेन में सिच्छा का क्या अनपात है तो सब्सक्राइब गया कि 18-32 की बात है कि ब्रिटेन में उस टाइम सिर्फ 17 परसेंट साच छर्ता थी तो कहा 92 परसेंट कहा 72 17 फिर उससे कहा गया उसने कहा कि इंडिया में एकनोमी इतनी अच्छी है कोई भिकारी नहीं है तो जब मैंने यह इंटरनेट पर पढ़ा तो काफी लोगों ने कमेंट किया और उसमें कहा यह फेक न्यूज है यह कैसे हो सकता है इंडिया में वेकारी नहीं थे इतना रईस था ऐसा हो ही नहीं सकता तो इसके सपोर्ट में मैं एक आपको आकड़ा देना चाहूंगा यह आकड़ा मेरा नहीं है बल्कि यूरो के एक एकनोमिस पूर्ट की में पर संटेज थर्टी सेवन परसेंट था और विच्वा द था हाइएस्ट मतललू इंडिया वाइश्टिटिंग हाइस्ट इन वर्ट एकनोमी तर्टी सेविन परसेंट दूसरा नम्मर्ट चाइनागा त्रीसरा नम्मर जापान का था और युर्प का वन टू टू परसेंट था उसके बाद उसने ये यह से यह एक अप्टर 10 years और धीमे धीमे इंडिया का और चाइना का परसंटेज गटा गया और यूरोक का बढ़ता गया एंवाइद इस नाइंटीन फर्टी सेवन यह हम इंडिपेंडेंट हुए हैं यूरोक का कंटिविशन 39 परसेंट था और हमारा बन परसेंट था इंडिया वाज अमांग दा पूरेस्ट नेशन ऑफ दी वर्ल्ट तो यह तो इस सिस्टम के द्वा अब प्रिशन आता है कि इंडियन एकोनोमी इतनी अच्छी थे कैसे तो जब वो कहते हैं कोई वेगर नहीं था अगर आप गाहों का सिस्टम देखें तो सेल्फ कॉंटेंट था कोई बरतर मनाने वाला था कोई कपड़ा बुनने वाला था कोई कोई सी उद्देग में था को अब दूसरा मैं कहना चाहूंगा कि जो हमारा गुर्कुल सिस्टम था वो कितना अफेक्टिव था क्या वो साइंस पड़ा रहा था और साइंस थी तो क्या थी तो आप देखिए कितने हमारे फश्ट थे लिट्रेचर हमारा रिडवेदा इस चीडर दा ओल्डेस्ट बुक इन दवाल्ड तो लिट्रेचर में हम नंबर वन थे दूसरा आता है वेडिशन में हमारा आयर्वेद यह वाइद आप देखिए लोग सोचते हैं कि सिर्फ जड़ी भूटी देते हैं आयर्वेद ने सबसे पहला सबसे पहली बैक्सीन इंडिया में बनी यहां से चुरा के इंग्लेंड वाले ले गए और अपने याप एटेंट करा लिए कि फिर आते हैं इंजिनिरिंग इंजिनिरिंग आप कहेंगे कि गुर्कुल में इंजिनिरिंग कहां से आई तो आपको मैं बताऊं कि विसाखा पटनम के पास एक गुर्कुल था उसने कावेरी फैर 13th century में एक डैम बना है कावेरी नदी साउथ की सबसे बड़ी नदी है और यह डैम कोई छोटा मोटर नहीं था इस वन किलोमीटर लॉंग डैम और थर्टी सेंचरी मना आज 800 साल हो गए यह अवीवी एक्जिस्ट करता है दिस इस दा ओड़ेस डैम ऑप दी वर्ट फिर आते हम इंजिनिंग पर मेटलरजी अमारी सबसे बेस्ट मेटलरजी थी उसका गारण आप कुतुम मीन आजाएए जो आइरन पिलर है अभी तक रश्ट नहीं लिगा है लोग समझ नहीं पा रहें कैसे लगा अब यह अकेली चीन नहीं थी यह सो करता है कि मेटलरजी जब थी तो हमारे इस्टूमेंट्स थे वो भी बहुत अच्छे थे और उनी इस्टूमेंट्स की बदौलत हम इतने अच्छे स्कल्प्चर्स बना पाएं जो मंदिरों में हैं आपको मैं बता दूं कि हमारा खजरा हो एंकोनार टेंपिल यह वर्ड के दस साइंटिफिक बिल्दिंग्स में है तो खजरा हो जब हम सुनते हैं तो हमेशा एक इरोटिक इस कल्चर्स की याद दिलाते हैं लेकिन यह साइंटिफिक बिल्दिंग करा दी गई है हमने नहीं वर्ड में साइंटिफिक कम्यूंटिटी ने क्यों अगर सब्सक्राइब है और जो स्टोन है देट इस्टोन जो अवेलेबल है क्योंकि मद्व प्रदेश का जो स्टोन है वो हार्डेस्ट इस्टोन है उस पर यह मूर्तियां बनाना और वो भी इतनी फाइन कि बालों तक के और नेल्स बनाए गए हैं और वो आज 1000 साल के बाद भी बिटे नहीं है तो कितने अच्छे औजार रहे होंगे जिससे उन्होंने यह गड़े वह अच्छी मेटलर्जी से ही पॉसिबिल था दूसरा आप कोनार्ग कोनार्ग मंदर की विश्यस्ता थी कि उसमें मूर्ती जो थी हैंगिंग थी शूर की जो पहली करण होती थी वह और वहांसे दोती थी अब इतने मंदिर में इतने स्तम्भ थे उन समय सूरी की पहली करण आना उससे समद्ण होना कितनी एकुरेसी थी हैंगिंग करने के लिए मैंगनेटिक पत्तर लगाए गये थे उनको वैलेंस किया गया तो यह थर्टी जब बर्ड में मैंगनेटिज पता भी नहीं थी तो हमारे यहां इतनी अच्छी मैंगनेटिज का घ्यान था कि उन्होंने पूरी बिल्डिंग मना दी तो साइंस इंगिनिरिंग एस्ट्रोनॉमी यह सारों का कंबिनेशन कोनाग टेंपिल था जो अधुद्वूत था अब मैं आता हूँ आपके मैथमेटिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी पर जो आपके सामने है यह बिट्विन फाइब हंडेड टू ट्वेल हंडेड जब वर्ल्ड में नहीं पर भी मैथमेटिक्स नहीं थी हम उस टाइम गोल्डन एज में थे हमारे यह इतने विद्वान थे आरिवट से स्टार्ट करके अस्कराचार तक तो इनों ने क्या-क्या तिया एक स्लाइट प्लीज नेक्स स्लाइट यस आरिवट ने दो बहुत ही इंपोर्टेंट थेवरी दी हैं एक तो नों ने दिया प्लानेट्स मूव अराउंड सान जिसको हम हैलियो सेंट्रिक मॉडल कहते हैं सारी मॉडन फिजिक्स सारी कि है इस मॉडल पर डिपेंड्स करती है तो जितना इस पर साइंस का डिफलोब्मेंट यह आरिवट की दौलत है दौलत है सिमिलर्ली दूसरा उनका जो गंसेप्ट ऑफ जीरो कि आरिवट ने जीरो दिया इस पर सारा मौक मौडर्ण मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स डिपेंड करता है ना जब हम मौडर्ण कहते हैं तो मौडर्ण से हमारा क्या मतलब है एक्चुली मौडर्ण सिमनोनिमस है वेस्टर्ण साइंस को तो मौडर्ण मींस वेस्टर्ण साइंस नर्साइब नाव आरवर्ण से पहले लोग कहते थे कि अर्थ सेंटर में है और अर्थ के अरांड सारे प्लानेट घूंग रहे हैं यह जो है अर्थ ने दिया था फौर्टीन सेंच्री में अर्वट ने इसके द्वारा अगर यह होता अर्थ फिक्स है और सन्मूब कर रहा है तो बारह गंटे का दिन होता बारह गंटे की रात होती लिकें ऐसा नहीं होता है इसलिए आर्वट ने मॉडल दिया कि संज जो है अट दे सेंटर है बाकी प्लानेट अराउंड दी सन भूम रहे हैं नेक्स्ट वन स्थ्कें इसपिन करनें से दे्व नाइस होती है । इसकी ने मलता है क्योंके स्ब्सक्राइब के लिए मिलते हैं तो यह फिर यही चीज पंद्रवी सतावदी में और सिश्टीन सतावदी में ने कहा है तो आज जो बुक्स में है कोपर निकस का नाम आता है अर्वट का कहीं नाम नहीं आता है तो जब नई हम ला रहे हैं हमें यह बताना पड़ेगा कि यह चीज मैं कहना चाहता हूं कि यह जो तीन प्लानेट घूम रहे हैं इससे कलेंदर बना जिसको हम यूज करते हैं नाव हमारे सास्तर में जाएं पन्डी के पास जाएं तो पंचांग क्या है पंचांग पंच पार्ट तो तीनला नहीं यह पांच प्लानेट बनाया गया है वो पंचांग है तो हमारे सास्त्रों में बनाया गया कितना पराना जो कि पांच प्लानेट के मुवम्मेंट से बना है तो बहुत ज्यादा एडवांस है या यह तीन वाला तो यह मैं बताना चाहता था नेक्ष्ट बन अऌल ना कि आफ दूसरा वह है जीरो अब यह जब कहते हैं आरवाट ने जीरो दिया यही लोगों मपता है ये नहीं पता तो हम भी सोचते थे खाव डude ऊ कर दो कि जिरो खीγο holiday a तो लोग ने कहा कि फिर कैसे पता कि रावड के दस्सिर थे या कौर अब सौ थे इसका मतलब तो मेरे को भी उत्षुकता हुई कि वाक्तों सही है तो क्या तो बड़ा खोज के बाद मैंने पता लगाया कि आरभट से पहले हमारे एक से और उससे एक मैथमेटिक्स ता जिसको मैथमेटिक बेदिक मैथमेटिक्स कहते हैं तो मैथमेटिक्स था जो मिट्टी भी थी सब कुछ अगर हम रोगन नंबर देखें जो पर वैस्ट यूज करता था उसमें भी यह एक सटेन वह है जिससे वह बंटू टेन वह आप सारी वह एक सिंबल दिया और उसका जो मान है वह नतिंग है जी मता सून यह और उसने जो गिंती बंदाई यह आजकल सभी वर्ड यूज कर रही है ना यहां पर मेरा कहना है कि जब हम नई सच्छा प्रडाली ला रहे हैं तो बच्चों को जो पहली क्लास से हम जो पढ़ाते हैं उससे पताना चाहिए कि यह जीरो आरिवट का दिया हुआ है और जो गिंती है यह आरिवट की दी हुई है नकि वेस्ट की आई है तो जीरो और कहीं नहीं था इसलिए उन्होंने कहा कि आरिवट ने भारत ने दिया ना दूसरा बड़ा परह मेरा हर एक को जानते हैं बहुत बड़ा साइंसिस्ता क्या था ना वो एस्टोनोमर था मैथमेटिस्यन था एस्टो लोजर भी था और यह बगत सम्राट के यहां राजप्रोहित थे ना एक वार की बात कि सम्राट ने उनसे कहा कि जो राजकुमार है उसका भविस्य बताईए कि अठारे साल पर इसकी फलाने दिन इतने वज़े म्रत्यू होगी और म्रत्यू का कारण भी दे दिया उन्होंने सोचा कि मैं इतनी सुरच्छा पतां कर दूंगा कि यह होई नहीं पाएगा काफी कुछ चलता रहा चलो मैं डेटेल में नहीं जाओंगा जो टाइम उन्होंने बताया जो डेट बताई उस पर उसी कारण से राजकुमार की म्रत्यू हुई डिस्पाइट सारी सुरच्छा के बावजूद तो राजा कन्विंस हुआ और उसने का मैं मान किया कि आप जीत गए और मैं हार गया तो उनका मैं नहीं जीता मेरी साइंस जीती है मेरी गणना जीती है और इसकी वज़े से यह मैं प्रेडिक्ट कर पाया तो राजा ने खुस होके उनको वराहा की उपाधी दी वराहा उनका राष्ट उस राज का मगद राज का एंबलम था क्योंकि वराहा उताब तो इसलिए उनका नाम बराहा मीरा अधर उनका नाम महिर था को कहते हैं तो पराह मीरा की यह है और उसका इतना नाम हो गया आज अम उनको great scientists में मानते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट यह तीसरा नहीं पिछली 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 ब्रह्मगुप्त ब्रहामीरा के बाद यह ब्रह्मगुप्त उज्यान के सेंटर के एड़ बने ही वाज बिलियंड मैंथमेटिसिया आरवट ने जो जीरो दिया था इसको सौल साथ तक लोग समझ नहीं पाए कि इसमें कैसे एड़ करें या क्या करें जीरो को कैसे उप्योग में करें इन्होंने रूल दिये जीरो के दूसरा बात ब्रह्मगुप्त वाज दा फर्स्ट जिसने डेविट और क्रेडिट जो हम कहते हैं उधार लेना यह उन्होंने मैथमेटिक्स में बताया इंटोडूसिंग नेगेटिव नंबर इनका ब्रह्मगुप्त का दिया हुआ है नाव यह सारा चीज संस्कृत में था उस टाएम हमारे सारे जो थी नॉलेज़ संस्कृत में थी भुह सकते हैं कि हमारे संकिम्त थी बैस्त तो संसक्रिफी जांता नहीं था तो उनके पास तो यह नॉलेज पहुंुच नहीं सकती तो जो किनों। नेकी अचा वहिए दिपेंडरिंडेशा इसा नहीं है हम उस दिया है अराविक एवन अब्बासिद केलेक्ट अलमंसूर और भगता वह आठ्वी सताब्दी में यहां पढ़ने आये थे उन्हों ने सारे इनका हमारा पढ़ा और भ्रह्म गुप्त की जो किताब थी ब्रह्म इस पूता से दानता इसको इन्हों अराविक में ट्रांसलेशन किया और उसके बाद यह अरव से वेस्ट पहुंची और डेसी मेट होती रही है और भी लोग आते रहे हैं तो यह है नेक्स्ट वूं कि यह इंडिया ने दिए तो जब आप स्लेवस चेंज करें यह बताएं कि यह रूल इंडिया ने दिये हैं और ब्रह्म गुप्त ने दिये ऐसे नेगेटिव नंबर का जो भी ज्यान है वो भी ब्रह्म गुप्त ने दिया है अब एक चीज यहां पर देखिए कि नहों ने दिया कोई नम्मर डिवाइड वाइजीरो इसी कुल्टी जीरो एंड सिमलेली जीरो डिवाइड वाइजीरो इसी कुल्टी जीरो हम लोग जानते हैं कि यह गलत है तो यह दो रूल उनके गलत थे और इनको सही होने में 500 साल लगे इसके दो रूट होते हैं यह ब्रहम गुप्त ने दिया और भी बहुत सारी एक प्रहम गुप्त ने दिये थे से एस्ट्रोनमी दीती में डिटिल में नहीं जाना चाहूंगा नेक्स्ट वन पास्कराचा एन अदर वेरी वेरी बिलियन इंडिया एवर है इन्हों ने बास्कर रिमूब करी एंड डिवाइड वाइज जीरो इस नौट इकुल टिश्ट जीरो दिया था इस नौट जीरो वट इंट्रेटी तो कर्ड को दिया है कि विदेश से नहीं आया है सिमिलर्ली स्कॉाइर रूट स्कॉाइर रूट हम सब जानते हैं कि दो प्लस माइनस दो वैली होती है यह भी वास्कराचार ने बताया था वास्कराचार का जो सबसे जवदस्त काम था इन्होंने चार टेस्ट बुक लिखी थी जिनको सिद्धान्त से रोमनी करके कहा जाता था और यह था लीलावती जो अरिथमेटिक था प्रीज गनित एल्जब्रा था गोला ध्याय इस्फेरिकल जमेट्री थी और ग्रह गनिता मैथमेटिक्स और फ्लानिट था मतब ग्रहों की जो गणना थी वो यह थी अब यह टेस्ट बुक कितनी जवदस्त थी आप इससे लंदा लगा लो कि पूरे इंडिया में 800 साल तक यह टेस्ट बुक के रूप में यूज होती थी और इन टेस्ट बुक का वर्ल्ड की सारी लेंग्वेज में ट्रांसलेशन हो चुका है इसलिए जो आज हम मैथमेटिक्स या पढ़ते हैं उसें बहुत सारी प्रावलम्स हैं वह कहीं न कहीं वास्कराचार की दी हुई है लेकिन वास्कराचार का लोग कोई नाम तक नहीं पता कि वास्कराचार कौन थे यह मैकाले का वजह से हुआ अब जब मैकाले की इंटोड्यूस हुई इंग्लिस एज्यूकेशन सिस्टम तो यह सारी किताबं को वेन कर दिया गया कि सारी हटाली गई और इनके नाम को ब्लैक आउट कर दिया गया कि पता न लग पाएं इंडियन्स को कि हमारे यहां इतने माहन गरिल्टिक हुए हैं इतने वह हैं तो इसलिए है और अपना जो मेडिसल सिस्टम था उसको इंट्रोडूस किया इसलिए मझे कई वार हसी आती है जब हमारे डाक्टर कहते हैं कि आयरुवेद से पढ़े हुए आयरुवेद वाले साइंस जानते ही नहीं इस नॉनसाइंटिफिक केहते हैं वह कहते हैं आल्योजरी करी ही सकते उनको आती नहीं जो पहला ञें इасस्टेलिजन आईरिवेद ने फ्रीस किया है सारा कुछ आयर्वेद ने है और हम उनको जानते नहीं लेकिन अस्ट्रेलिया में मेडिकल कॉलेज है वहां सेज सुस्वता की मूर्थी लगी हुई है और उस पर लिखा हुआ है वर्ड फर्स सर्जा तो कितना हम अपने को अभी तक दवाई हुए है नाव हम अमरत काल में जा रहे हैं लेकिन अभी भी क से सुस्वता के नाम की कोई शेर नहीं है ना कोई मूर्थी है तो यह टेस्ट बुक वास्कराचार की वहन कर दी गए और नए आ गए और इनका नाम खत्म हो गया नाओ एक और चीज़ में बताना चाहता हूं कि बड़ा ही परचारित किया गया है कि ग्रैविटी नूटन न ने थी उन्होंने सेव को उनके सिर्पर गिरा और न्यूटन ग्रैविटी की खोश कर ली जब कि ग्रैविटी की खोश वास्कराचार ने दी है उन्होंने बताया यह स्लाइट पीछे की चली गई तो उन्होंने बताया था कैसे हमारे यह सूर ग्रैंड होते हैं कैसे सारे प्लानेट एक दूसरे को बैलेंस करते हैं से सारी दी हुई थी लेकिन हमको पता ही नहीं है मजे भी नहीं मालूम था यही मेरा मोटिवेशन था इसको पढ़ना के पीछे आगे आगी चले सब्सक्राइब नेक्स्ट नाओ को कि पिछली आहिए पिछली वाले कि ना कोई भी साइंस मैं जो अभी लेक्चर में बता रहा हूं मैं ऐसी साइंस नहीं बता रहा हूं जिसका प्रूफ नहीं है मैं सिर्फ वाली चीजों को ही बता रहा हूं क्योंकि लोग कहते हैं नहीं साब यह तो था ही नहीं तो देखें कि पहला एरोप्लेन हम सबको पढ़ाया गया कि राइट ब्रदर्स ने एरोप्लेन बनाया जब कि यह गलत है पहला एरोप्लेन इंडिया में बना और वो भी सिवकर वापूजी तल्पड़ी ने बनाया था कि कैसे कि यह रिसी भार्द्वाइल की विमान सम्मिता किताब थी यह साथ इंडिया के एक मंदिर में मिली थी और उसमें यह इनके बिमान के मॉडल दिये हुए थे उन मॉडल को देखके उन्होंने बनाया था मैं आप नेक्स्ट में आऊंगा तब बताऊंगा तो जो हम कहते हैं कि रामाइड में रामचंग जी पुस्पक बिमान में आये थे लोग कहतें नहीं हो इनी सकता उस ताइम बिमान कहां थे सब कल बना यह उसी टाइम के रिसी वार्दवाज हैं जिन्होंने के इनके मॉडल दिये हुए है दूसरा चीज कहते हैं अगर पुस्पक बिमान था तो चलता कैसे था तो इलेक्सिटी वी उस टाइम थी और इसका प्रूफ है कि रिसी वार्दवाज रिसी अगस्त क्या सम्मिता मिली है जो उज्जयन की लाइबरेरी में थी मिली है और उसमें एलेक्ट्रिक सेल कैसे वर्क करता है कैसे काम करता है वो सारा डेटेल दिया हुआ है और इन दौनों ही चीज़ों को टेस्ट किया गया है इन रिसेंट टाइम्स की यह चालू था तो ने दिवान सब्ता के अधार पर सिवकर वापूजी तलपडे ने एक बाडल बनाया जिसको आज की वासा में ड्रोन कह सकते हैं तो पहला ड्रोन उन्होंने बनाया और इसको एक्टी नाइंटी फाइव में बंबे चौपाटी पर डिमोस्टेट किया इन फ्रेंट आइको जग तो यह इसके प्रेस में चपा उसको छोग के रेले ब्रदर्स लंदन की एक कंपनी थी उनके रिप्रेंटेटिव आए और उनसे सारी ड्रॉइंग ले गए और आठ साल बाद 1903 में राइट ब्रदर्स ने इसको प्रेटेट कर रहा जिए अगर मैं इसको वाइंड अप करूं पास्ट टैम नहीं है तो पहली हमने अलेक्टिक सेल दिया जो देखिए दोनों यहां पे हैं विमान दिया पहली अब आपने साइट दिया पहला अबने अधिकल दिया पहला इंजिनिरिंग दिया पहला फिजिक्स दिया जो कनाडरी सी थे पहली केमिस्ट्री दी जो नागर्जुन थे तो सारा चीज हमने दिया है सिर्फ हमें अपने नए एजुकर सिस्टम में इस्टुडेंस को बताना यह इंडिया की नॉलेज है तो विद दिस आई जीवा को ब्राउन देता हूं नमस्कार थैंक्यू वरी बच्ट काई होप आइम टाइम है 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 थोड़े सा वह टेकनालोजी को मैंनेज करना पड़ता है तो वह और लैप कर जाती है है लेकिन मैं चाहता था कि आप दो-ती मिनट में बाकी स्लाइड्स के उपर एक एक कमेंट कर दें क्योंकि आपने बड़ी मेहनत की हुई है इस सारे लिए लेकर के यह जो अग्री स्लाइड्स हैं इसको कवर अप कर दें सर लिए नेक्स्ट इस जी को के से नाट वाइस उन्होंने एटम दिया था पहला फेजिस्ट मानते हैं नेक्स्ट वर इन्वार्णमेंट्स साइंस आज क्ले इतना चलता है में पता था कि ऑप्लांट ग्रांट कितना अकसिजन देता इसलिए उन्होंने यह बंद्वता बंद्वी कहते थे वह ज्यादा उतना ही लो जितने आपकी जरूरुत है बनों को काटो मत तो एन्वारोन्मेंट भी उन्होंने सब बताए हुगा था नेक्स्ट वन कोई आदमी है जो सो जाते हैं इन में कैसे पता है तो जब वो साइंटिस्ट हुए उन्होंने इसमें एक्सपेरिमेंट किया और 1901 में उन्होंने लंदन में एक एक एक्सपेरिमेंट किया और से सो किया कि अगर प्लांट को भी जहग दिया जाए तो वह वैसे ही मरता है जैसा कोई एक जिन्दा आदमी मरता है तो इत्वाज जदी चंद बोस जोनोंने प्लांट हैव लाइफ यह बताया लेकिंगे उनको नोल प्राइज नहीं दिया गया इंडियन गाय के उपर हम और इस हम से एक नाड़ी निकलती है जिसको सूर केतु नाड़ी कहते हैं यह रेडियेशन से इंटरेक्ट करके और यह गोल्डिल साल्ट बनाती है और उसी की वज़ए से देशी गाय का दूद यूरीन सभी चीज बहुत ही लावकारी होते हैं और यह रिष्ट्यों ने पहंचाना था और इसलिए इसकी पूजया करते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वन या जर्सी गाय लेके आवार से जबकि पूरी दुनिया ने अच्छा ना है कि इंडिया की अच्छी है ब्राजील वाले कुछ गाएं अठावी सतादी में लेके गए थे और आज उनके पास सिक्स पॉइंट फाइव मिलियन गाये हैं और यह देशी गाये है जो ब्राजील की है एक गाय सिस्टी टू लेटर दूट देथी है एं ब्राजील इसमाम एक्सपोर्टर अफ पाव मिल्क इंडियन काव मिल्क और फिल्लैंड यैसे देश जो कि मैक्समाम करते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं वह अपने के लिए देशी गाई का दूद लेते हैं तो अब बस दो बात से नहीं कहके मैं कंक्लूट करूंगा वो थी मेरी कि एजुकेशन का लेंग्विज क्या कि तो आप साइंस के बिना इंग्लिस के बिना साइंस मेडिसिन या इंजिनिरिंग की पढ़ाई होई नहीं सकती आपको दुनिया को समझने के लिए इंग्लिस पढ़ना ज़रूरी है तो मैं आपको दो मिनट परसनल एक्सपीजिएंस करूंगा 1979 में मैं इटेली गया इटली एरपोर्ट पर जब उत्रे कोई भी आदमी इंग्लिस समझने वाला नहीं था सारे इटालियन बोल नहीं थे बड़े ही मुस्किल से तो इसारों से काम चलाया तो वहां कोई नहीं जानता था पीएजडी तक उनके आप फेजिक्स इटालियन में पढ़ते हैं शहर मे जब गए डाक्टर के पास तो कोई एक भी डाक्टर ऐसा नहीं था जो इंग्लिस समझता हो वह या तो इटालियन बोलते थे यह फ्रेंच तो बिना इंग्लिस के न कोई डाक्टर तो जरुवती नहीं थी पिजिक्स वाले भी अपने पढ़ते थे इंग्लिस वह सिर्फ सेकिंड लैंग्विज पढ़ते हैं नेक्स्ट मैं जर्मनी गया वहां से दो साल में जर्मनी रहा तो मैं एक वार किसी ज़िए पूछा वही रेलवे स्टेशन कहां है कि उसने ऐसे तरह जैसे मैंने पता नहीं क्या पूछ लिया कि रेलवे स्टेशन क्या होता है प्राव मुस्किल में समझाया सारों से तब उसने अपने बात सामें का अच्छा उसको तो कहने का मतलब है जर्मनी अगेन डिवलप कंट्री उनके हां पीएजडी तक ठीस जर्म में लिखी जाती है सारा उनके प्राण्श एस है त्रांख प्रेंट सकेंके को पता है इस्ताने रसिया रसियन में पड़ता है जापान में जापानी लेंग्वेज है चाइना में चाइनी लेंग्वेज है जब इतने सारे लोग हो सकते हैं and they are not the least in the science तो इंडिया क्यों नहीं हो सकता दूसरा मैं अपना सब्सक्राइब को बताता हूं मैं यूपी से हूँ अप्टू 12 स्टेंडर्ड मेरा मेडियम अश्ट्रेक्शन हिंदी था जब मैं बीएस्टी में गया तो एकदम हिंदी से इंग्लिस आया मुझे कुछ समझमें नहीं आता था सिरू मैं और बहुत मुस्किल से जब मैं एक्जाम में बैखता था तो मेरे सेंटेंसी नहीं बनता था क्लास में कुछ मेरे कॉन्वरेंट एजुकेटर भी थे जब कोई कुश्चन पूछना होता था तो वो सबसे पहले हाथ खड़ा करते थे हमको लगता था कि यह बड़े इंटेलिजन्ट हैं और हम तो बहुत ही इंदी वाले हैं पीछे रहते थे चुपचाप रहते थे जब एक्जाम हुआ तो मेरी फर्स्ट डिवीजन आई और वो सारे नीचे थे तो ज़रूरी नहीं है कि आप कॉन्वेंट के पड़े हुए बढ़ी जिया साइंस जानेंगे जब मैं एक साल में करता रुलकी में मैं गया आईएटी रुलकी आई गॉट सेकिंड पोजिशन इनव निवर्श्टी में तो कुई कर सकता है देन आई वर्ट मैंने और स्पोर्ट में भी लेक्चर दिये सब जगे दिये तो यह लैंग्वेज आप सीख सकते हो कभी भी जब आपको ज़रूरत हो आपको माइंड अपकी लैंग्विज से ही आता है तो सिर्फ यह कहना चाहता हू लास्ट कि जब हम इंटर्व्यू लेते हैं अपने केंडी रेस्ट हम जबदस्ती इंग्लिस बोलवाना चाहते हैं हमारे जादतर बच्चे रूनल बेक्ग्रांड से आते हैं वो कहते हैं लोग तो खोलो लोग तो खोल लो तो अगर हम इसी चीज़ को अपनी लेंग्विज में करें तो साइब बढ़ी है एक्सप्रेस कर सकते हैं लोगों में कॉन्फिडेंस आएगा काफी बच्चे सिर्फ इंग्लिस की वज़े से जो वो जानते हैं वो भी नहीं बता पाते हैं तो हम अपनी लेंग्विज से कर सकते हैं करना चाहिए और यह जो अप्रियत्न हो रहा है मैं इसका बहुत बहुत जोर से स्वागत करता हूं और सुख क कामना है देता हूं विद इस आएगे वाल वन सब्सक्राइब धन्यवाद बहुत बहुत आभार सर आपका और आपने बहुत सारे जो विश्यों को छुआ है और उसमें हमें इंटर्डूस किया है निश्चित रूप से उसका हमें लाब होगा और मैं उमीद करता हूं कि और अग्रिसर करने का प्रयास करेंगे और जिसमें वो शिक्षित हैं उसके साथ उसको जोड करके उसके साथ तालमील बिठा करके उसको और अग्रिसर करेंगे मैं आपके प्रती अपना आभार व्यक्त करता हूं हर्याना कादमी की और से आभार व्यक्त करता हूं क्योंकि हम सम जिनकी स्लाइड आप आपने सामने देख रहे हैं कि वो हमारे साथ अपना विचार सांजा करेंगे और उसके बाद ये open house discussion रहेगी उसमें आप सभी लोग क्रमशा अपना अपना विचार अपने अपने प्रश्ण अपनी opinion हमारे साथ सांजा कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़े हुए हैं डॉक्टर संजय शर्मा जी जो की डीन साइंसिस के हैं गौतम बुद्धी उनिवस्टी से वो इस सारी चर्चा को जो है वो इंक्लूड करेंगे लास्ट में बहुत संख्षेप में तो मैं दस मिनट के लिए साधर आमंत्रित करना हूं डॉक्टर चंद्र कमर भार्द्वा जी सर आप सुन रहे हैं मेरी बात आजी जी मैं लिसनिंग स्राइंग यू तैंक यू तो मैं कोशिश करूंगा अभी जो इंडियन नॉलिज से सब्सक्राइब तो इस विशय को यह बैयान करना है कि तारा भ्रमान एक मिनट यह थोड़ा सा स्क्रींग से आवास रिजाउंड कर रही है तो मैंने इसको कंट्रों किया जी मैं यहां यह बताना चाहूंगा कि यह जितना भी डॉक्टर्स डीके चतुरवेदी जी ने जो बयान किया है हमारे विज्ञान की परिकाश्ठाएं हम लोग कितने पहले से जानते हैं यह सब उत्रा है तो जितने भी शाष्ट्र हैं वो उत्रे हैं उन सभी हमरे इंशिंट सेजिज और सीर्स को यह बच्चों को क्यों ना उत सतुरें इस विशए पर काम किया है औरूती संदर विशए है अभी विढ़ी सारे भ्रमांड का स्कैंण हुआ है एक ब्हुत संदर पिक्चर इमर्ज हो के आया है जो कि wiping universe का एक सिंगल पोटो है जो प्रितक्ष्ष्प्रमान आंते जिसको देखने से पर्ड़ लगता है कि स सारे भ्रह्मांड में floating material bodies हैं जो के पांच तत्यों से नहीं हैं हमारे उसके अनुसार, लेकिन विज्ञान के अनुसार वो 118 elements हैं। और दुसरी चीज उसमें है, गृत्वा कर्शन चुमक की एक्षेतर से जो सारा भ्रह्मांड घूम रहा है जब से बना, बिग बैंक और महापरल है तक जब खतम होगा। उसको गणना को हमने उसको बयान किया है यूनिवर्सल माइंड की तरह से। उसमें information system embedded है। 2G, 3G, 6G internet सब उसी से operate होता है और उसमें chemistry, physics, math सब है। उपर से apple गरता है तो Newton starts calculating अभी बताया कि नहीं वो तो भारती है। रिशी मुनियों ने gravitational fields बगार आपको जाना है। किसी ने मुझे बया है कि मुझे बया है कि मुझे नगर में वो लीची गिरी थी और उसकी पुस्तरत Newton के उसके वहां पर मिली, उसने उसमें से देखा। तो किस प्रकार वो गृत्वा करशन चुम्ब की एक शित्र से जो सारा प्रमांड चल रहा है, जिसमें तीसरा law भी operate होता है, जैसे करनी वैसी भरनी, तो उसको हमने यूनिवर्सल माइंड कहके बयान किया है, और एक पार्टिकल अनुसार जो उस टोटल फी को और हर एटम को एनरजाइस करती है ताकत, उसको रिसेंटली डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के द्वारा एक्सप्लें किया गया, कि स्लिट में से अपने आपको दो में विवजित करके पास हो जाता है, और कभी भी वेब बन जाता है, और कभी भी पार्टिकल बन जाता है, तो इस प्रकार वह जो एप्सोल्यूट इंटेलिजेंस के पेबल पूर सारे भ्रहमांड को एनरजाइस करती है, और हर एटम को भी करती है, उस ठोटल भ्रहमांड के हिस्से हम भी तो हैं, तो मेरा शरीर उस मिट्रियल से बनाए जो हंड़र्ड अड़र इलिमेंट है, जिसको हम पांच तत्व कहते हैं, मैंने अपना मन, भ्रहमांडी मन से एक्वायर किया है, और मैं एक आत्मा हूं, जो कि जिसको हम बयान कर रहे है, क्रिव इंटेलिजेंस, जो एपसल्योट इंटेलिजेंस के बलफोर से वेव के द्वारा, नाव के द्वारा, शबद के द्वारा जुड़ी रहती है 24-7, इस विशे को अगर हम समझ लें और बच्चों को ये नए ढंक से जो हम समझाने की कोशिक कर रहे हैं, भा अनुष्य शरीर तक आए, क्योंकि सिंगल सेल कैसे बनता है, अगर लाइट एंड साउंड, विकोज हम दो प्रताश और ध्वनी हैं आत्मा के रूप में, क्रियेटिव इंटेलिजेंस है, जो सब कुछ जानती है, तो उस पर्टिकलर ताकत के अनुसार, क्योंकि हमारे हैं चलोक आया, एकम बहुष्याम, परमात्मा ए थे अकेले थे और एक से अनिक हो गए, हम में से एक काल भगवान कहला है और उन्होंने रशना की, जिसको गव्या पार्टिकल करके उसे लेन में बयान किया, कि उसमें अट्रेक्शन है, और उसकी वज़े से पहला एटम हाइड और दो हाइड्रोजन एटम्स को एट्रेक्श करके ही यह बाया, हीलियम और हाइड्रोजन को फ्यूज करके सूरिय बनाए गए, शास्त्र में लिखा है कि पहला ज्यान से यह को दिया, किस प्रकार दो-दो सूरिय मिलके 22 प्लेसे पर आज वो और नए ऐलिमेंट्स घतार ब गुम रहा है, तो उसको 700 ताइम्स पर सेकेंड उसको बर्न कर रहा है, मिलियंस अब डिग्रीज के द्वारा, क्योंकि उसमें से वो और निकल रही है, जिक सो हम प्लाज्मा और हाई टेंपरेचर के जो रेज हैं, वो निकल रही है, और वो उसको बर्न करके अधर हैं, if light and sound strikes on pure elements, converts them into amino acids, और amino acids proteins को synthesize करके पहला cell बनाते हैं, जिसका नाम है amoeba, और उस single cell से 84 लाग जोनियों से होते हुए, आपने, आपकी आत्मा ने खुद मनुष्य शरीर बनाया, अर्द नारेश्वर का पहले sketch था हमेरे पास में, कारण मन और कारण शरीर के अनुसार, और फिर हमने सुक्षम मन और सुक्षम शरीर बनाया, जिसमें sense perceptions हैं, और जिसमें complete program है, blueprint है, single cell से human body तक जाने का, सभी sense perceptions उसमें develop हुए, और फिर सुक्षम में से बाहर आके हम स्थूल बनाते हैं हर गपा, पहले single cell बना, फिर मर गया, मन और शरीर, मन और आत्मा वापस गय मनुष्य शरीर नहीं रह गया, फिर से दुबारा आया, तो double cell organism बनाया, फिर multi cell organism बनाया, तो इस प्रकार 84 लाग दोनियों से होते हुए, मनुष्य शरीर बनाया, तो मनुष्य शरीर में ग्यान डेवलप हुआ, सिंदू नदी और सरस्वती के पीच में नहीं सभिता थी, ज कर रहे हैं, जिसका नाम हमने रखा कि Human Values, Ethics, Skills, Habits and Wisdom Development Program, Meditation के द्वारा, तो कि यह ध्यान मेरा, तो कि मेरी आत्मा का बारी सुरूप मेरा ध्यान है, जहां मेरा ध्यान जाता है, परमात्मा की सभी शक्तियां उसी और कारियरत होती है, वह अमनी स्कैनर है, वो मेरे मन से हो होता हुआ, मेरे शरीर से होता हुआ, इंद्रियों के मार्जम से नीचे बार को दुनिया में पहल जाता है, जो मैंने देखा, जो मैंने सुना अचकास वाद किया, अपनी इंद्रियों से उन विशियों में पहल जाता है बार, मेरा ध्यान जो मैंने बच्पन में अपना स्क स्कूल देखा तो महां चला गया उस स्कूल की बिल्दिंग याद आने लगी कल मुझे कहा जाना है वो सब विश्य तो किस प्रकार यह ध्यान जो मेरे मन और शरीर से होके गुज़रा है और मन में तो खाली स्थूल मन में हैं जबसे मैं पैदा हुआ अब तक और उसके आधार पर मैं आगे का तुका लगाता हूं भै और चिंता और जिड़ लेता हूं तो इस प्रकार मेरा ध्यान मन और शरीर से होता हुआ बाहर प्पैल गया उस उस ध्यान को वापिस लाना है तो उसको फोकसिंग किस जगह विड्रॉब करना जहां से वह ऑपरेट करती है दोनों आखे मेरी कैमरा से यह दोनों अप्रिकल नव्स सेंटर में मिलती है जहां मेरे कान भी जूड़ें तो मैं देख भी सकता हूं उस आख से और पीछे में पिटर बनती है तो वह है मेरी तीसरी जिसका एक्सप कि आखों पर पढ़ते हैं और कुछ भी पढ़के बता सकते हैं मुझे याद है कि मैं गया तब याड़ी में आट-दस बच्चे प्यार किये थे इसी काम के लिए मैंने अपनी जेब से नोट निकाला और रोनों ने नोट का नमबर पढ़के बता तो वहां आख जो तीसरी आख है आपकी कुछ जानती है और वहां परमात्मा जुड़ी है सारा ज्यान उसी से उतर देता है जी पास्टर और प्यूचर की जो आपने अनुभव की जीवन में और उसके आधार पर आगे का तुक्का बैय और चंता तो शरीर की जरूरत है भूख कपड़ा मकान दूने करने वाली ताकत आपकी अटेंशन है अटेंशन करता है ना तो मन तो खाली इंफ्रमेशन दे रहा है मेट्रियल खाली बॉड़ी है और आप पार्ट है एबसुल्यूट इंटेलीचेंस के विचिस और नौइंग और प्रवेडिंग तो अगर आप अपने ध्यान को उस जग जो आपके मन और शरीर से घुजरेगा तो आपका एटिचूट बदल जाएगी और आपके शरीर से बहेगा तो आपका बिहेवियर थीक हो जाएगा तो किस प्रकार यह मेडिटेशन के द्वारा हम लोगों ने ज्यानम सुभी ज्यानम में इस पर्टिकलर विशय को बहुत इसमें डिस्केस किया है और किस प्रकार अटेंशन इस अकॉड़िटी जिसको तेलिविजन वाला बच्चे किस प्रकार उसमें अपने टेलिविपोन में लिप्त हैं कि वहां कोई न कोई ऐसी चीज दिखा कि आपके ध्यान को गसीटता है तो ध्यान इसे कमोडिटी तो इस लोग जान सिखा दें तो वो जितनी भी किताबे हमारी जली हैं वो दुबारा से उत्रेंगे उन बच्चों पर और वहां फिर से लिखेंगे तो इस विशे को किस तरह से समझाना है कि हमने करिये किया है मुझे लगता है कि मेरे दस मिनट ओवर हो गए होंगे और मुझे इशारा कर दें ताकि मैं अपने अपने विशे को बंद करूं हम चाहते हैं कि आपका मैंने आप से कहा भी था कि हम एक इंडिपेंडेंट लेक्चर जो है सेपरेट लेक्चर इस सारे विशे करेंगे क्योंकि यह मेरे ध्यान में था लेकिन वीच में अभी समय नहीं हमें मिल पाया लेकिन निश्चित रूप से आपका यह हमारे प्लैनिंग में है कि आपका एक पूरा विस्कार पूरवक्त क्योंकि यह कॉंसेट एक बार में समझ में आने वाला नहीं है और इसके जितने हैं और जितने इसके अलिमेंट्स हैं उनको एक्स्प्रेइन करना वो समय उसमें चाहिए तो आज के लिए तो इतना ही रहेगा लेकिन जल्दी ही हम आपके साथ संपर करके आपका एक जो लेक्शर है और अगर संबभ होगा तो वर्क्शॉप को उसकी फॉ देखो सर नहीं तने प्रैक्टिकल बात किया जो हम भी बच्पन से सुनते आ रहे हैं दादी मदर कहा करती थी ध्यान से चलो ध्यान से ये काम करो ये सारी चीचे लिटी और साइंस दोनों जूड़ी है इसके लिए वर्क्शॉप हम लोगों ने इसको बहुत आप लिए सर जैसे अगली दफार इसको प्लैन करेंगे प्रॉपर ताकि हम लोग इसकी पूरी डीटेल्स को बेयान कर सके इस परकार वो ग्यान उतरे रहे हैं बच्छॉप जंदी लेंगे सर तो जैसा कि आप सभी लोग इस पर देख आ रहे हैं स्क्रीन पे डॉक्साब की ये एक जनरल भी निकालते हैं spiritual literacy for school टीक है ज्यानम सो भी ज्यानम के नाम से है और इसका जो लिंक है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और आप लोग इसको subscribe भी कर सकते हैं इस magazine को और निश्यत रूप से हम बहुत जल्दी ही इस विशे को जो है टेक अप करेंगे तो अब जैसा कि आप लोगों को पता यह है कि यह हमारा open house session है और इसको conclude करने के लिए मैंने निवेदन किया है डॉक्टर संजय शर्मा जी को जो कि दीन है science faculty के गौतम बुद्ध यूनिवस्टी में वो इसको conclude करेंगे last में लेकिन अब मौका है कि आप में से जिसका जो भी कोई व प्रश्न है वो हमारे साथ साचा कर सकता है अपने समय सीमा को ध्यान में रखते हुए कि बहुत संच्छेप में और सटीक आपके प्रश्न हो ऑब्जर्वेशन हो तो हमारे साथ तीनों वक्ता जुड़े हुए हैं वो भी अगर चाहें तो अपनी टिपनियां बीच में दे स अपना परिशे देतर के सर अपनी बात रखें मैं सर आर्के गुप्ता रिटायर्ड एसोशेट प्रोफेसर फ्रोम आर्केस्टी कोई कैथर सर मेरा टिपनी नहीं है कि वर एक निवेदन है कि जो पुस्तकों का संदर्व रेजजी ने दिया जानने बुक्ता नों दिया जुदि उनका हमें लिक मिल जाए तो हम उनको पढ़ने के लिए मगवा सकें को कि जीनों के उपर टिपनी करना तो संबब नहीं है मैं तीनों से निवेदन करूंगा सर कि मुझे तो यह लग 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 ही पूरा विश्तार से होना चाहिए कि यह कहते रहें हम सुनते रहें तो यह सारी किताबे जी ने बताई या दूसरे वक्ता हम नहीं तो हम कोशी करेंगे व्यक्ति का तुरू से भी ले ले और कोड़ों में भी बता सकें जी सुधीर जी कुछ कहना चाहरें नमस्कार सर आपने देखिए यह बड़ी विवारिक बात आश्टोस जी सर ने उठाई है देखिए आप अभी पंजाब विश्विद्याले में लगभग 90,000 प्रष्ठ कृपया इसको नोट करें नब्हे हजार प्रष्ठों का पीडिएफ और करीब 200 या 300 घंटों के वीडियो भारतिय ज्ञान परमपरा पर इंडियन नॉलिज शिस्टम पर मैंने अपने स्वयम से मैंने अपने ओफिस से लेकिन स्वयम मैंने संपाधित किये जिसमें 80,000 प्रष्ठों से अधिक प्रष् श्विद्याले का जो आप जैसे ही वेबसाइट पे जाएंगे पंजाब इनिवस्टी चंडीगड की वेबसाइट पे जाएंगे उसी वेबसाइट पर वहां का research and development cell है उसकी जैसे research and development cell पे आप जाएंगे आपको ये असी हजार प्रस्थ जिसमें के उसका content भी है that is to say के उसमें उसका एक जैसे विशेवार discipline wise topic wise suppose you need some insights from Indian knowledge tradition on management suppose you need one insight on वैशेशिक and theory of atoms suppose you need an insight into the concept of zero calculus algorithm and keral school of mathematics of India है ना आप जरा देखिए तो कि किस प्रकार से विशेयों को विशे that is to say the topics और उन topics पर भारती ज्यान परमपरा में असी हजार से ज्यादा प्रस्थ तो अकेले पंजाब विश्विद्याले चंडीगड की website पर मैंने संपाधित करके डाले हुए और जो और मैंने उनके लिए कुछ नहीं किया वो अल्रेडी देल्गू में प्रति है तो इस पर मैंने क्या किया कि आपको सारे सारे वपनिषद आपको कुरान गुरुगरउंत साहब आपको को सारी इंडियन साइंटिफिगे कंटिंग भारती काव्य शास्तर बहरती मैठिये मेरा प्रयास रहा है लिए मैं महिने के लिए वहां का शोध का निदेशक था तो ये मैंने अपनी एक छोटी सी एक योगदान मैंने पंजाब विश्विद्याले और भारती समाज को दी धन्यवाद सर बड़ी सठीक जानकारी है बड़ी उपयोगी है और निश्चित रूप से इसका हम लाप भी कि प्रोफेसर चत्रवेदी जी कि अपने को अन्म्यूट कीजिए यह बुक है यह सिर्फ दो सा रुपई की है और इसको लिखने को का मेरा मकसद था कि चाहे वो आर्स का विद्यारती हो चाहे साइंस का हो इसलिए बहुत संचित है नौन साइंटिफिक लेंगवेज है कोई पढ़ सकता है तो मैं यह कहूंगा कर जानने के लिए क्या-क्या चीज़ें थी यह दो सर रुपई की किताब जो के आपका एमेजॉन पर भी अवेल इसका लिए शेयर कर दूंगा इसको ऑनलाइन शेयर कर दूंगा आप सबके साथ जे किसी और की कोई टिपने ही है और इसी दोरान मैं निवेदन करता हूं मैडम शिखा से कि भी आप लिंक शेयर कर दीजेगा ताकि लोग अपना सेटिकेट के लिए फॉर्म भर सकें जी सर शेयर करके शुक्रिया अशिचरोंगर जी का एक मैं विशेश रुप से अभार विक्त करना दरहा हूं तो कि जब अपना वक्त दे रही थे तो उन्होंने एक शहर करना नाम परका और मैं भी आपकर नहीं लोग करता रहा हूं मुझे बड़ी खुश्य आदम गोर रोता मैं सुझ हो रहा है अलग बात है कि मुझे परनेगर वालों को नहीं वालों कि मुझे परनेगर में क्या हुआ था हमारे साथ डॉक्टर सीदी कोशल जी जुड़े हुए हैं संस्कित के फिशिष्ट विद्वान हैं और बहुत काम किया है उन्होंने ज्ञान परमपरा पर और हायर एजुकेशन के साथ वो जुड़े रहे हैं तो एक संग्षिप किपनी मैं उनसे भी अपिक्षित करता हूं अपिक्षा अन्म्यूट करें सर अपने को चित्रंजन जी अन्म्यूट करें अपने को मैं शिखा आप कर सकते हैं इनको डॉक्टर चित्रंजन जी सर मुझे लगता है या तो मेरी है आवाद कर लें चित्रंजन जी जाग साब मैडम नहीं हो पाया आप से मुझे लग रहा है जी सब नहीं हो रहा है आप अपने आपको अन्म्यूटर लें हम लोग कुछ नहीं सुन पाया आपका अन्म्यूटर कर लें कि रेट सा एक नीचे डॉट है माइक का हां हो गया अब हो जी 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 बस मेरा ये निमेदन है सबसे पहले तो अंग्रेश जी का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने ऐसा आयोजन किया और रहते हैं और प्रभुत जनों को मेरा बहुत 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 वंदन इतने उत्तम वक्तव में सुनने को मिलें जो पहले कभी नहीं मिलें इतने विस्तार से उतनी गराई से चाहे सुधिर जी का हो और हमारे जो विद्वान जोड़ा और ध्यान की बात पताई हरे का बड़े विस्तार से सुनने का अग्रेश इच्छा है और आगे अवसर ऐसा हम अंग्रेश जी परदान करेंगे किन्तु मेरा एक निवेदन जब भारत के संविधान सभा के अंदर भाशा की बात चल रही थी और पचास प्रतिसे लोगों ने में संस्क्रित के पक्षमत दिया और विश्चा बनाया गया तो सारी भारत की घ्यान विज् yana परंपरा संस्क्रित प्रसारित हो पाई 70 वर्ष हमारे निकल गये किन्तु अ अम्रित काल आया है और मेरा ये निवेदन है और आक्रोश भी है कि संस्कित और हिंदी क्यों नहीं पढ़ाएंगे तो कोई कोई भी अवधारना जो हम कहते हैं कि भारतिये ज्यान परंपर के साथ जुड़ी है चाहे धर्म को ले लिजिए चाहे एजूकेशन को सिक्षा को ले लिजिए साव विद्या या विमुक्त एका भाव तब तक घ्रद्ययंगम नहीं हो पाएगा जब तक उन्होंने बच्पन स संस्कित को नहीं पड़ा होगा हमारा जो आंनूदित करके जो बढहा जा है उससे भी अर्थ का अनर्स हो रहा है और मेरा है कि हम संस्कृत और हिंदी से भी जोड़े ज्ञान के ऊपर जो कारे हो चुका है और उसके लिए एक भारत को जानो चोटी सी पुस्तिका है और इसके अंदर पुष्षुत चरक कनाद पतंजली आरेभट वराह मेहर गुप्त नागार्जुन भासकर प्रथम भासकर वितिय सवाई जैस सिंग जगदिश चंद्र बसूर पीसी रे डियस वाडिया श्री नवास रामानुजम चंद्र शेकर वैंकर डर्मन बीरबल सहनी शेशिर कुमार मित और बहुत नाम दिये हुए हैं बहुत ज्यान की परंपराओं का वर्णन दिया हुआ है इस पुस्तक केवल मात्र प्रिंट हो गई तक नहीं पहुंची है तो भारत को जानो पुस्तिका ये पर बचेता की शिशू से पहुंचे और मैं आपको एक बात कहना चाहता हूं ये चंद्र का मेरे पुस्त लगाई है और आशुतोष अंग्रश जी आप से मेरा निवेदन है कि ये चोटी सी पुस्तिका है और इसके पीछे एक श्री ब्रह्म विद्या दिया हुआ हुआ है ब्रह्म विद्या लिखा हुआ है श्रीमत अभी नहीं गुप्त विर्चिता श्र इन्श्री वाक्तार रहा हुआ अब लगसा जिकोरता उख हुआते हुआ है UKIÎल मतय्पाठ आप करते होको स्विरू श्री ब्रह्म विद्यात की बाथ आप संथे हो उसका अनुभव करने के स्टार्व है और इसके वीजल सेप्रिष्ठ हैं और इसका वाचन है पाठंब इसको भी क्रियात्मग रूप में कराईए आप और मैं थोड़ा सा एक दोश्लोग बोलूँगा बाकी मैं सबका धन्यवाद करूँगा श्री ब्रम विद्या का श्री गिनिश करते हैं इस ब्रम विद्या की प्राफ्ती हमें कल्जान सुरूप श्री भूती राजी जी के द्वारा हुई है यह ब्रम विद्या महा काल के मुख से चुड़ा कर मुश्य मात्र को तक्षण ही पूर्ण विश्वास दिलाती है पूर्ण विश्राम दिलाती है मृत्यू कसमें इस ब्रह्म विद्या का पाठ करने से जिवात्मा इस देह को उत्याग कर निरंजर पद को प्राप्त करता है और मैं आगो क्या बताऊं भारत की जो संस्क्रत भाशा है अमृत काल के अंदर उस अमृत भाशा को यदि आप बच्पन से बच्चों को पढ़ाए है उसकी निश्चित रूप से स्थापना होगी संस्क्रत पढ़ने बाले योग प्रिचार है और स्वास्त दिक्ष्णम द्वारे भारे ध्रमा चर्णम जने जने इसार से बहुत जैने की भावनाएं हैं मैं पाने को विराम देता हूं धन्यवाद दौक्षा अश्यक्षा अख्रमा के साथ कि संबी धान सभा में जब संस्क्रत द्राश्चा पर चर्चा परिचर्चा हुई है तो मत दाने 50% नहीं था जैसा भी था हिंदी भाषा बनी जितना था वह आप बताईए वह सर्फ पूरा डिटेर में बताना पड़ेगा आंगलों के साथ मुझे वह मैं आपको भेज़ दूँगा एक्जेक्ट भी नंबर दे दूँगा आपको मैं तो संस्कत्रत हिंदी भाषा स्विकार की गई ना मैं जो कहना कहा रहा हूं कि प्लीज यह जो इंफ्रमेशन है आपके यह अधुरी इसलिए है क्योंकि जब संविधान सभा में चर्चा हुए बड़ी विस्ती चर्चा है और उसको आप देखिए और उसके बाद जो मतदान हुआ है उसमें ना तो संस्कृ को सिकार किया गया है आपके वह सबस्क्राइब के प्रत्यार प्रतियार के मिना भारति ज्यान विध्यान ये प्रतिष्ठापना संभभ भी नहीं है सब्सक्राइब नहीं होगा हिंदी भाषा का पर से उत्साह से नहीं होगा वह उत्साह जीवन में आहीं सब्सक्राइब नहीं हो मैं तो इसके उपर मेरी तो टिपनी थी कि ऐसा नहीं हुआ था वास्तम में यह सबसे बाद में विशे लिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं दो जाना चाहिए था जो उसके बारे में वहां पर बात गई गई थी उसको उस रूप में नहीं लिया गया था और इसी लिए च्रबाद में एक खाना पूर्टी के लिए ना उसको अमने श्रुट को डाल दिया था बस बिल्कुल बिल्कुल की गई थी चलिए ठीक है इस विशे को फिर लेंगे किसी और की कोई टिपनी हो कोई विचार हो तो अपना बहुत संग्षेप में रख सकते हैं और उसके बाद मैं संजय जी को आमंत्रित करूंगा इस सारे विशे को कंक्लूट करने के लिए और उसके बाद धन्यवाद ग्यापन वाद जो इस सेमिनार के कर्मीनर हैं लॉक्टर क्रिशन जी पूर करेंगे सर आप में से कोई कुछ कहना चाहता हूं तो उसको बीज को पहले से कैसे पता है कि वो सोलर एनर्जी पोटो सिंटेशिज इस्तमाल करेगा जहां जाएगा ध्यान उस परमात्मा का वह पार्ट है जो उसको रिप्रेजेंट करता है उसको सब कुछ मालूम है इवन उस चोटे से बीज में भी उसका जो जान है उसको मालूम है कि सोलर एनर्जी कैसे यूज करनी हम तो सोलर पैनल अब बना रहे हैं वहां पौदा लोगों ने इस विशेक को टेक अप किया है और मुझे अब बात करेंगे हमारे साथ एक वक्ता जो है अपने वक्ता भी हमारे साथ रखना चाहते हैं दो तिन मिनट में डॉक्टर धनंजे जी पिलिटिकल साइंस से हैं जी अपने को अन्म्यूट परकर अपने और उसके बा अबर्टिय वाद शर गुड़ाटर ने वरीवन इदने जै फ्रॉम डिपार्ट्मेंट अप्रिटिकल साइंस एज जी को लिज अमवाला केंट सबसे पहले तो मैं आज की स्कारेकरम के आयोजन के लिए हरियना गरंथ अदमी और सनातन धरम कोलीज के सभी आविजन समिती के सदस्यों का धन्यवाद करना चाहता हूं एंड इस पेसल थैंक्स टू अस्तो सर वे इंस्पाइड में एंड प्रोवाइड दिस अपॉर्चनेटी टू सेर माई थोट्स ऑन दिस टॉपिक सो मेरा जो टॉपिक है वो है भारतिय ज्यान परंपरा समाजीक जरूरतों की भारत को बनाया जिसमें मानो जीवन के लिए तालमेल समाहित है इसलिए हम क्या सकते हैं कि भारती संस्कृती वेद की तंत्र की और योग की त्रिवड़ी है भारती परंपरा के अनुसार हमारे चिंतन में कई धाराये हैं लेकिन पस्मी देशोंने के वल एक ही धारा को समझ की गई है जिसके कारण हमने अपनी समरिद और सकतिसाली ज्ront की परंपरा को आज बहुत हदि तक हो दिया है इस ग्यान परंपरा में आधूनिक विज्ञान सहीत सभी छेतरों के लिए अद्बूत खजाना है जरूरत है हमें उसको खोज करके विश्व गुरू की राह पर बढ़ेने के लिए हर भी से को पस्वी नजरिये से समझने और उसको प्रस्तूत करके हमने अपनी प्राचिन ग्यान की परंपरा का अपमान किया है आज हम लोग अपनी परंपरा संस्कृती ग्यान और यहां तक की महान विभूतियों को जब तक महतों ही देते जब तक पस्वी देशों के द्वा बहार और विचार सब कुछ एक समय था जब भारती संस्कृति के रंग में रंगी हुए थे लेकिन आज वेस्टर्ण कल्चर की चका चोंध ने पुरी तरीके से ब्रमित कर दिया गया है यहां पर मैं एक उधारण देना चाहता हूं उत्तर परदेश की बनारस के अंदर भारत के प्राचिन पर बहुत अधिक ध्यान देना चाहिए और अपने आपको भारतियों को ग्यान को नहीं भूलना चाहिए इसी के साथ ही मैं धन्यवाद करना चाहता हूं मुझे सब्सक्राइब कर सका हूँ मैं भी जो अपना आज का जो सेमिनार है जो टोपिक है उसमें साइंस बैक ग्राउंड का मलब इसमें एड़ करना चाहता हूँ कि देखो हमारे जो नोबल प्राइज पहले हुए हैं स्रीवी रमन के बाद उससे पहले उसके बाद अभी नोब प्राइज हमारे नहीं आ रहे हैं उसका एक काण यह हो सकता है कि जो मकैले की एक पॉलिसी है जो एड़ुकेशन है जो ग्यान नहीं है तो अपने स्टेंट्स को जो भी हम एड़ुकेशन दे रहे हैं हम उनको बता रहे हैं बटा यह ऐसे करा आपने यह पढ़ना है इससे इमाप्सा है नहीं होता है तो स्टेंट्स को वहां पर बहुत जाला नौलेज है उनके अंदर तो हमने अपने स्टेंट्स को वह हमने आगे लेके आना है हमने बताना है वह चीज़े लिटन फोर्म में नहीं है जो न्यू एक पॉलिसी है इसका में एक कंटेंट यह वी होना चाहिए कि जो भी हम साइंस के बताते हैं उसमें इंडियन का कंट्रिब्यूशन है उसके उपर एक लाइन एड करनी चाहिए हर जबहें तो जो भी यह हम साइंस है जो भी नहीं हो आदे मों चाहिए ह। पढ़ेंगे तभी वो बच्चों को बता पाएं तो आपको अच्छा सेमिनार रहा हमारा इत्रियास था कि ट्रेंट्स को या सभी को पता लगे कि साइंस और यह जो इंटेंसियंट है आपका सुझा बड़ा विभारिक है और निश्चित रूप से इसके उपर अभी आने वाले समय में जो हम वक्षॉप करने का सोच रहे हैं और जो योजना बना रहे हैं वो लगभग कुछ इसी तरह की है आपको बुक्स भी उपलब्द होंगी और आप लोगों को तक लाएंगे कि वो लेक्षर ही नहीं है उसमें प्रयोग भी है तो निश्चत रूप से अभी आने वाले समय में और यह सीरीज जो है यह लगवक्त दस लेक्चर्स की दस सेमिनार्स की सीरीज है और इसमें हम जो है FTPP लगाएंगे तो इसमें पूचना आप से देंगे अध्यक्ष जी की अनुमती से ज़रूर इसको हम करेंगे हर्यानग्रंथक आत्मी इसके लिए धनराशी उपलब्द करा देगी तो निश्चित रूप से इसको भी हम कंड़क्ट कर लेंगे किसी और को कोई विचार हो को सुधाव हो बहुत संक्षेव में और पिर मैं आमंत करना चाहती हूं सर अधी करिए अधी करिए सर्व मैं बताना चाहती हूं जैसे मेरी बच्ची है साड़े साथ साल की कि तो मैं उस पे थोड़ा सा मतलब एक्शन रिसर्च करती रहती हूं अपने स्पीच्वल पॉइंट और व्यूस के मैंने यह पाया कि जब वो जैसे मैंने उसको बोलना नहीं आता था एक दिन मैं अपनी जो माता जी है उनसे काना जी की बात कर रही थी तो उसने नाइन मंत के एज में मुझे इशारा करके बताया कि यह यह फोटो है काना जी की कि जिसकी आप बाते कर रहे हैं यह काना जी की फोटो है फिर नाइन मंत में फिर टू इयर्स की जब वो हुई तो जब मैं एक दिन वेक्षिनेशन करवाने जा रही थी यहां अमबालाई तो जो स्कूल बसीज होती है कैंटोनमेंट की उसमें जेल नूबा जाली बंद होती है तो उसने वर्ड यूज किया ममा जेल जा रही है जेल जा रही है पिर वो थोड़ी बड़ी हुई तीन या चार साल की तो मैंने यह अनुभव किया यह हमारे जो सेल हैं उनमें जो वेकेबलरी है वो पहले से इंबेडिड है जो भी लेंग्वेज हम उसको देते हैं या जो भी एंवायरमेंट में हम उसको रखते हैं तो वो ट्रीगर हो जाती है और एक्ट हो जाती है यह तो मैंने दो आप सब के सामने बताए हैं कि भी बच्चे को पता है कि यह जेल जा रही है क्योंकि वह जेल नुमा स्कूल बस बनी हुई है और तीम क्या साथ ही वह जाती है तो I mean to say कि इसी लिए हमारे हैं है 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 शायद कोई ना ही वह वहाँ छोड़ कर आए है तो उनसे हमें भी वहां से भी मैसेज होते हैं जो सकता है प्रिसर्ज को हो इस पर चाहिए बिल्कुल तीन के विश्चे इन्होंने कहा है कि जब माता के गर्व में जाइगॉट नाम करता है तो माता एगॉट ते दो बसे हो प्रोप से रिंगर जे कि जब है तो deepest करता है जो तो इनकर है टु़ उह ग्षरशा जोग तो तो पिजे प्रित, और अजुग झाम क माता है पर इन बेर में मेंमरी ज़ ए है जो है हम यह जो है झाल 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 है लेकिन आप कह सकते हैं कि हम लोगे तो गाश समुद्र है बेसिकली और गागर में शाकर इन लोगों ने भारा आए हम सारे वक्ताओं के अंदरे जिग्यासा पेदा हुई यह भी अपने में मैटफोन बात है इसको जानने की अलाकि दुर्बागे है कि इतने लंबे समय के ब कि देश गुलाम रहा शिक्षा की पद्यति अलग तरीके से रही तो हम अपने औरिजिनल सास्त्रों को कभी देखनी पाए समझने की हिम्मत नहीं पढ़ने की जुरत मैसूस भी नहीं है क्योंकि शिक्षा एक हमारी नौकरी का संबंध तक सिमित रहा उसे ज्यादा कुछ र चैरों का बंद्र को नचाने वाला देश है तो तो से मानशुक्ता के बाद में हम अपनी हर चीज़ को हर विज्ञान विए चीज़को sidewalk के विग्णि की दृष्टी से जो पOSHकantics एhis मारा अपने दर्सन आपने तरीका है हिसी भी जाता में यहां तक की गरूर पुराण सिंपल उठाके देखिए आपके यहां होता है गरों में जब आप पढ़ेगे तो आई रुवेल से लेगे हर चीज उसके अंदर विद्ध्यमान है जो उस बनाता है अगर वास्तों में घर में पढ़ते हैं उसको कोई मृत्य हो जाती है तो सारे विश्व के अंदर आ जाते हैं यह लोग पूर्ण होलें संपूर्था में विश्वास रखते हैं निश्वित रूप से हमारे गरंथ अलग अलग भी बने हैं और आज वह समय आ चुका है जब हम लोगों को उन गरंथों को अलग लग एक विश्व भी आया था कि वो गरंथ मिलेंगे कहां पुराने गरंथ हैं मौलिक गरंथ हैं जैसे आपका विमान साज्त रपना बार्द्वाद जी का है उसमें लगबग उनतर नहीं उनासी उनासी गरंथों का उलेख है जो वड़नी थे लिखें हुए आलरी इसमें लेकिन वो ग्रंथ हैं कहां इसको डूंटे डूंटे मैं गया तो केरल और तमिल्लाडू कि दो अस्थानों पे मैनिस्क्रिप्ट्स जो हैं वहां पी रखी हुई है लगबग एक ही विश्व सिर्फ फिजिक्स की और बात करता ह एक विश्व में कितनी मैनुस्क्रिप्ट वहां है कुल मिलागे 7% मैनुस्क्रिप्ट ही ट्रांसलेट होई या कहले जी उनको बुक फॉर्म में आया है वाकिस सब रखी अभी भी जंत्र सर्वस्व मिलते नहीं है डूनते रहते हैं बहुत सारी चीजिए बताई और एक और छोटा था था कि मैं यह तो है अपने चितन जन्जी सीडिय स्कोशल जी ने कुछ विसे रखा बहुत सुंदर तरीके से रखा विसे लेकिन मेरा परशन यह था कि वह पांच साल से भारतिये यहां हर्याना हार एजूकेशन काउंसिल से जोड़े हुए लगता है वहां पर य चाहिए इसली चीज़ा मौना है औरी होना यह श्यूत है और सो खञता है ऑब हम हमारे इमत लिए का और प्रेख्ष़कर कर सकते लेकिन वह रका हो इतना विस अविक से रहें कि आप जहां से शूरू कर लिए कि मैं बार्दवाजी को सुन रहा था कि उन्हों ने जिस तरीके से बड़ी छोड़ी खीचों से सुरुवात बताई हलाकि यह आप मानके चले कि वरतमान जो फिजिक्स है यह वरतमान विज्ञान है यह बच्पन में भारत का विज्ञान रहा है और जहां हम सुरू कर रहे हैं पढ़ना निवारी है कुछ कुछ थोड़ा वरता ठूटा भूटा भी पढ़ेंगे अलागी सुनस्क्रत वाले लोग गुस्ता मान जाएंगे कि उनके बड़े स्टिक्ट रूल्स होते हैं और इसलिए वहीं उनके स्टिक्ट रूल के मताबी कि वह स्टिक्ट ताज तक जिन में अठाइस पेज का एक लेटर है जिसमें इन्होंने बताया कि इतने वीडियो डाले में तो शुर्वाती उसके लिए वह अच्छा है कि सुर्वाती अंडरस्टेंडिंग के लिए तुम्हें ठीक है चलो यह चीज़ें जोड़ी बहुत डेटेल में बहुत गहरी चीज़ लिए आ जाती है तो कुछ चीज़ें खरीदने पड़ेंगी खरीदने के लिए मैं बुक्स की लिस्ट जो है हमारे पास लगबग कैज वीज़ेगी 5000 सी जातों वेबसाइट से जो इस पर काम करती है सिर्फ हिंदो उस पर लिट्रेक्चर को और अनिक चीज़ों पर इसके अ मंसूरी में जो अपका यह की ट्रेनिंग का सेंटर है वहाँ पर है अनिक अस्थानों पर फैली पड़ी है मैंने स्क्रिप्ट से लेकिन उनका ट्रांस्रेशन भी मैक्सिम जगे ट्रांस्रेशन के लिए उनको उस फॉर्मिट में नहिला आ गया कि वह रिडिबल हो बहुत सा कि धरमपाल जी ने महत्मा गांदी जी के प्रम सिष्य थे अभी 2006 में सरी छोड़ा वंदो रहे हैं आज वोल्यूम्स लिखें अलग लग सी ब्यूटिफुल ट्री एजुकेशन भी लिखा एक वोल्यूम पूरा पूरा इस तरीके से एंसेंट इंडिन साइंस टेक्नलोजी उनको प्रसीन हमेशा लोग यह पूछते थे कि भाई आप लोग विज्ञान की बाते करतों मेरे पास है क्या प्रमान है आपके पास उस शक्र में वह विदेशों में गए इंग्लेंड में के अस्थानों में गए अध्यान किया शास्त्र पढ़े और उसके बाद उन्होंने करीबन 4500 पेज की पुस्तक है इंसेंड टेखनोलोजी इंडियन टेखनोलोजी पर लिखी हुई है बहुत सारी चीज़े अवेलेबिल हैं कुछ में डर्साब को शेयर कर दोगा इसी गुरूप पर लिस्ट भी शेयर कर दोगा बुक्स मैंने अभी दो तीन दिन पहले निकाली थी तो देड़ सो फुक्स हमारी टेखनोलोजी पर लेकिन आज वो समय कि हमें सिर्फ छोड़ी चोड़ी चीज़ों को नहीं एक एक विश्य बनाके उनको रखना पड़ेगा कुछ जगह पर यह कोर्सी शुरू हो गए हैं जैसे आपका इंडिन ट्रेडिशनल सिस्टम इंडिन ट्रेडिशनल नौलीज सिस्टम पर कुछ कोर्सी सुरू के कुछ जगह पर तो वहां क्या होते हैं प्रायमरिल हम लोगों को एक समझ सुरू होती है कि हमारे कौन-कौन से चीज़ है किस तरी किसे वर्गी करन किया फिर अले बनाने पड़ें पर लिखना पड़ें हैं पर्मान से देना पड़ेगा तो ऊस तरीके से प्रियास करें और जो भी लिखें उसको कोशिस करें क्योंकि देखिए जब तक वह कोर्स में नहीं आयेगा इंडिया ने यूजी सी ने डीएस्टी ने बहुत सारी सेल्स खोल दिया इसके लिए वो फंड भी दे रहे इंड दे लिए से लें तो फंड देना सुरू करते हैं कि आप अपने अपनी यह को लिए आएट इस ने बहुत पहले से सुरू किया हुआ है आएटी मदरास में काफ फिजिक्स इंसेंट फिजिक्स से लेके और बहुत सारे विश्यों पर काम शुरू किया अभी हमने एक लाइब बढ़ी बना रहे हैं कोशिश करें वहां वह सभी गरंतों क्लब्ध हो पाएं सब भी तो संभव नहीं है पर कोशिश करेंगे अधिकतब हो पाएं इस तरह के बन सब्सक्राइब करेंगे तब वास्तों में प्रिणाम चीज़ें सामने आएंगी जिनका हम उसिस कर रहे हैं इसके लिए परियास कर रहे हैं ठीक है नहीं तो क्या हो था कि जैसे ठीक है असुदोस्टी प्रोग्राम करते हैं हम लोगों को थोड़ा उसमें खोड़ी अच्छ लगता है कुछ खुजास ही लगती है थोड़ी गोती और उसके बाद बाहर निकलते ही गंटे दो गंटे बाद फिर से वह रूटिन लाइफ सुरू हो जाता है और उस रूटिन लाइफ का प्रिणाम क्या होता है यह नहीं वह हमारी हिश्चा नहीं बनी है उस सिर्फ कुछ नहीं तो अपने लिए देश के लिए करें ऐसा भाव लेकर जब करेंगे तो निशीत रूप से एक परिणाम आएगा और उस परिणाम का हम सब लोग जिस सुकत अनुबों की कलपना कर रहे हैं वो होगा शाद में कुछ ज्यादा बोल गया हूं मुझे माप करेंगे और बहुत-बहुत धन्यवाद आप सब लोगों मुझे मुका देने के लिए धन्यवाद डॉक्टर संधिया जी और आपने जो बहुत सूचने हमें दी है औ और जितना हमें आपने ये दृष्टी कोंट दिया है कि इतना काम हुआ है इतने मैनुस्क्रिप्ट्स अवेलेबल हैं इससे हमारी दृष्टी ने व्यापकता आई है उसके लिए आपका धन्यवाद और आपको साधुबाद और कारेकरम को अब पूनता की और अग्रसर करत से हैं हमारे ही कॉलेज से तो मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वह हर्याना ग्रंत अकादमी और बाकी जितने भी हमारे कॉलेजिस जुड़े हुए हैं उन सब की और से सभी प्रतिभाग्यों का धन्यवाद ग्यापन करें हैं इस तक भी जहां-जार हमारा रिकॉर्ड हुआ आपके इसी ग्रूप पे तो लोग देख लेंगे जहां साथ प्रोफेसर वेंद्र चोहान प्रोफेसर अस्तो शांगिरस और जितने भी कोल्जिज हैं जुन्होंने हमारे साथ पार्टिस्पेट किया है ओगनाईज करने में बहुत एक अतियंत महतंपूल विश्या है जो हमने अपने स्ट्रेंट्स तक पहुंचाना है जिसको क्योंकि ह हमारे जो भारतिया ग्यान प्रमप्रा है बहुत अच्छी रही है लेकिन धिरे-धिरे ये जो मैं कहले की जो इंगली से कहेंगी एजुकेशन पॉलिशी ती उसने हमारे जो प्रमप्राई है या उनको देर देरे खतम कर दिया है और हम जस्ट एक प्रोफेशनलिजम की तरफ से के तरीके से हम एजुकेशन दे रहे हैं तो इसलिए ये जो सैमिनार है इसमें हमने बहुत अच्छा मतलब एक वीशेयर रखा हुआ है उसमें हमारे जो स्पिकर हैं प्र भरा हुआ है उनको हमने आम जनकी बहासा में बदलके अच्छी बातों को जन जन तक पहुंचाना है ऐसे हमारे जो डीके चतरवेदी हैं हम मेरे गुरुजी रहे हैं वो पिजिक्स डिबार्डमेंट में उन्होंने जो साइंटिफिक फैक्स दिये हैं जो 1400 या 500 AD में आरिया इसको हमने बच्छों तक पंचाना है कि ये चीजें पहले यी already exist करती हैं तो ऐसे जो चीजें हैं वो हमें बताना है सभी को तो इसलिए मैं अपनी तरफ से organizing प्मेटिक तरफ से सभी पार्टिस्परेंट्स का सभी स्थूदेंट्स का अधार्दिक धन्यवाद करता हूं और प्रासा करता हूँ कि हम आगे भी ऐसे जो स्टैमिनार्ज हैं या वर्क्सोफ हैं इनको और्गनाइज करेंगे और यह भी से हमने लिया है इसको हम आगे तक लेके जाएंगे धन्यवाद डॉक्टर क्रिशन जी और अपनी और से भी उन्होंने तो इस कर्मीनर होने के नाते उन्होंने आप सभी का अभार वेक्ट किया है लेकिन मैं अपनी और से आप सब का अभार वेक्ट करता हूँ आप लोगोंने समय दिया हमें और हमारा ज्यान वर्धन किया हमें दिशा निर्देश दिये हैं और हमा भी आपका आभार वेक्ट करें वो कम ही होगा और मैं आपकी लोगों को ये सूचित करना चाहूंगा कि ये भाग एक पहला है ये पार्ट बन है इस सीरीज का इसको भी हम और टेक अप करेंगे और इसी के दौरान हमारी कोशिश रहेगी कि इसके उपर हमें कारिशाला जो है तो आयोजित कर सकें और उसमें हम प्रशिक्षन दें कि किस तरह से इन विश्वों को बढ़ाया जाए और इसके लिए पुस्तक निर्मान किस तरह से करना है उस विशे पे हम जल्दी ही एक कारिशाला भी आयोजित करेंगे और उसमें आप सभी का हमें सायोग अपेक्षित है और जैसा कि डॉक्टर चंद्रकोर भारद्वा जी ने हमें अपने विशे के बारे में बताया है जिस और हमारा ध्यान जादा नहीं था तो उनके साथ मैं निश्चित रूप से एक वेबिनार जो है फुल प्लेजुनी के लेक्चर के उपर उसको हम टेक अप करेंगे जल कैसे उसमें की जाए और अभी-अभी मेरे ध्यान में प्राचार महुदय डॉक्टर प्रमोद वाजपई जी जो महराजा अग्रसेन कॉलेज जगातरी हैं वो हमारे साथ जुड़े हैं उनका स्वागत भी है धन्यवाद भी है और वो हमारे सह से योज़त भी है इस सारे कार कारिक्रम में और बहुत संभावना है कि अगला कारिक्रम जो है इसकी अगली श्रिंखला अगला जो कड़ी है पार्ट तू या पार्ट थ्री वो उनके कॉलेज में होगा तो निश्चत रूर से उनके दो शब्दों के साथ मैं चाहूंगा कि आज का कारिक्रम हम पूर्ण क करेंगे यह सर अपने को अन्म्यूट कर लिजे कि अन्म्यूट ही है वाज अवाज आ रही है आप जी सर बहुत-बहुत बढ़ाई और धन्यवाद आपको कि आपने इतने सुन्दर विशय पर आज इतना बड़ा अच्छा मन्थन किया और मैं जल्दी चाहता था लेकिन कालेज की बिस्ताओं की वज़े से बिलंब हो गया तो आपको बहुत-बहुत बढ़ाईयां और इतना सुन्दर आयोजन और सारे बुद्ध जीवी और सारसुत पूत्र जुड़े हुए हैं और मैं सभी काविनंदन करता हूं आप सही मैंने जो सुन पाया हूं कि य इतना गोते लगाये जाएं उतना कम है क्यूंकि यह अथा समंदर है और इसमें बहुत ग्यान भरा पड़ा है जिसका अभी दोहन और जिस तक पहुंचना और जिसको धरातल पर लाना चुनौती भी है और जरूरी भी है तो यह कई कारिक्रम इसके लिए लगातार करने पड आपके और ग्रंथकाद्वी के और बाकी बुद्द्जीवियों के सहयोग से मदद से यह कारिक्रम निरंतर यूँँ ही चलता रहे इसमझ से मुझे विशय पर कोई ज्यादा भी मैं नहीं जान पाया हूं कि क्या है तो मैं उसके लिए अपने और आपको पुना बधाई दे देने के साथ अपके मारी को भी नाप देता हूं धन्यवाद धन्यवाद सर जंदी ही मैं चाहूंगा और आपसे निवेदर नहीं करूंगा कि अगला जो इसका सेकंड या थर्ड पार्ट है मोस्ट प्रब्ली मैं चाहूंगा कि अगर आप उसके लिए अपनी सहमती दें तो उसको हम आपके कॉलेज में इसको कर लेंगे और पूरी सहमती है और मैंने चवान साब से बात भी की थी अपने काहें कारिकरम करिये साहिद लेकिन वो विशेख दूर्ण कि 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 पीजान करने का प्रयास करेंगे और ताकि हमारी जो ग्जान विवस्था है भाय वीजान सु बुष्टर्ण हो और प्रभावी वेनी शब्दों के साथ धन्यवाद आप लोग मीटिंग चोड़ सकते हैं